नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study for civil services में। यदि study for civil services के छात्र हैं तो ये वाला टेलीग्राम जरूर ज्वाइन करके रखिए। यूट्यूब चैनल में हमारे साथ है तो भी ये वाला टेलीग्राम ज्वाइन करना बहुत ज्यादा जरूरी है। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट, सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट पिक्स, सारा रिवीजन सब कुछ यहाँ पे बताया जाता है। टेस्ट को ध्यान से अटेम्प्ट करिए और बताइए कितना स्कोर आपने किया है, कितने सही किए हैं टोटल क्वेश्चन में से। सभी लोग अपना अपना स्कोर जरूर कमेंट करिए।
दोस्तों mppcs prelims के लिए ये mock test paper number 10 है, तो आइए इसे शुरू करते हैं। ये bilingual फॉर्मेट में है, दोनों भाषाओं में यहाँ आप प्रश्न को देखेंगे और कुल मिलाकर 100 बहुविकल्पीय प्रश्न है, तो आप बढ़िया से प्रैक्टिस कर सकते हैं। स्टार्ट करते हैं। देखिए, अगर आपको paid courses ज्वाइन करने हैं तो ये पोस्टर आपकी सहायता कर सकता है। इसमें मोबाइल नंबर दिए हैं, आप कांटेक्ट कर लीजिएगा। और जो फ्री वाला टेलीग्राम का चैनल है at the rate study for civil services, यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, उसे ज्वाइन कर लीजिए। यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ फायदा है, नुकसान कुछ भी नहीं है। यहाँ से प्रश्न स्टार्ट होते हैं और पहले प्रश्न में दो स्टेटमेंट दिए हैं, उसमें से आपको देखना है कि सही कौन सा है। तो मध्य प्रदेश की उदयगिरी गुफाएँ जो हैं उनके संदर्भ में कुछ कथन दिए हैं। पहले वाले में ये कहा जा रहा है, यहाँ देखिएगा, विदिशा में उदयगिरी की गुफाएँ ये बेस नदी के बगल में स्थित है। और दूसरे वाले में कहा गया कि उदयगिरी की गुफा परिसर में कुल 20 गुफाएँ हैं, जिसमें कि जो एक गुफा है वो जैन धर्म को समर्पित है। तो आप देखकर बताइए कि इसमें से करेक्ट कौन सा है। प्रश्न आपने देखा और इसका जो करेक्ट आंसर है वो सी हो जाएगा। इसमें दोनों सही है, कुछ भी गलत नहीं है। उदयगिरी के नाम से कई स्थान हैं और उसमें सबसे पहले जो उल्लेखनीय है वो बिहार का राजगीर वाला उदयगिरी पर्वत है और ओडिशा में उदयगिरी पाया जाता है, खंडगिरी की गुफाएं हैं। तो उदयगिरी के नाम पे कंफ्यूज नहीं होना है, ये मध्य प्रदेश वाला है। और 5वीं शताब्दी की शुरुआत में ये जो इसका निर्माण कार्य है वो देखा जाता है। वैसे यहाँ देखें तो जैनिज्म के अलावा वैष्णववाद की जो प्रतिमाएं हैं वो भी प्राप्त होती हैं, शक्तिवाद के भी प्रतीक दिखाई देते हैं। इसके बाद अगले प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न संख्या 2 को देखिए। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। Consider the following statement, choose the correct. Tatya Tope के पिता पांडुरंग राव मराठा पेशवा बालाजी राव द्वितीय के, ये जो, माफ कीजिएगा, बाजीराव द्वितीय के दरबार में एक महान व्यक्ति थे, ऐसा कहा गया। मतलब यहाँ पे तात्या टोपे के संदर्भ में कहा जा रहा है। और उसके बाद तात्या टोपे ने उपनाम टोपे को अपनाया था, जिसका, जिसका अर्थ होता है कमांडिंग ऑफिसर। और अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के विद्रोही नायक तात्या टोपे को 18 अप्रैल उन-, अ, अठारह सौ उनसठ को अंग्रेजों ने मार दिया था। इस प्रकार से दिया है। तो आप बताइए कि तात्या टोपे के बारे में ये जो तीन स्टेटमेंट है इसमें से करेक्ट कौन सा है। प्रश्न आपने देखा और इसका जो करेक्ट आंसर है वो डी हो जाएगा। इसमें दोनों, अ, जो जितने भी दिख रहे हैं आपको तीनों स्टेटमेंट वो सही है। तात्या टोपे का जन्म 1814 में नासिक जिले महाराष्ट्र में हुआ था और इन्हें टंटिया टोपे भी कहा जाता था। और इनके पिता थे पांडुरंग राव, जो कि मराठा जो पेशवा थे बाजीराव सेकंड, उनके दरबार में एक महान व्यक्ति के तौर पे देखे जाते थे। और लड़ने के कौशल में कोई औपचारिक प्रशिक्षण इन्होंने नहीं लिया था, ऐसा नहीं कि कोई ट्रेनिंग ली थी, लेकिन उसके बावजूद ये बहुत ही जाबाज योद्धा थे। और 1857 का जो रिवॉल्ट है उसमें ये कानपुर और फिर ग्वालियर वाला जो क्षेत्र है वहाँ पे एक्टिव रहते हैं। रानी लक्ष्मीबाई को ये पूरा सपोर्ट करते हैं और उनके गुरु भी थे, मतलब उन्हें शस्त्र विद्या सिखाने वाले यही व्यक्ति थे। और शिवपुरी की एक अदालत में कान-, जो कानूनी कार्रवाई अंग्रेजों की होती है, मतलब धोखा होता है, कानूनी कार्रवाई क्या थी, तो 18 अप्रैल अठारह सौ उनसठ को इनको फांसी दे दी जाती है। इसके बाद तीसरे नंबर के प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न संख्या 3, इसमें कहा गया कि गांधी जी के द्वारा शुरू किए गए व्यक्तिगत सत्याग्रह के तहत मध्य प्रदेश के पहले व्यक्तिगत सत्याग्रही कौन थे? ये बाबा साहेब अंबेडकर थे, जमुना प्रसाद थे, विनोबा भावे थे या उद्धव दास थे? बताइए।
तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो सी वाला हो जाएगा। ये विनोबा भावे थे जो कि यहाँ पे पहले व्यक्तिगत सत्याग्रही सत्याग्रही के तौर पे देखे गए थे। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या चार को देखिए, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो मध्य प्रदेश में विभिन्न प्रकार की लकड़ियां जैसे कि सागौन, दूधी, कदम और खैर, इनका उपयोग काष्ठ कला, खराद कला आदि बनाने के लिए किया जाता है। श्योपुर कला, बुदनी घाट और रीवा, ये काष्ठ कला के लिए प्रसिद्ध है। तो आपको ये बताना है कि इसमें से इनकरेक्ट क्या है। प्रश्न आपने देखा और इसका जो करेक्ट आंसर है वो डी हो जाएगा। मतलब कुछ भी इसमें इनकरेक्ट नहीं है, दोनों सही है, दोनों के दोनों एकदम परफेक्ट है, इसे हमने देखा। अगले प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न संख्या पांच, तेली का मंदिर, सास बहू का मंदिर, चतुर्भुज मंदिर और सूर्य मंदिर, ये मध्य प्रदेश में किस जिले में स्थित प्राचीन मंदिर है? ये जितने भी टेम्पल आप देख रहे हैं ये एक ही स्थान पर पाए जाते हैं। तो वो मध्य प्रदेश का कौन सा डिस्ट्रिक्ट है ये आपको देखना है। ये जबलपुर है, उज्जैन है, ग्वालियर है या मंदसौर है, देख लीजिएगा। और इसका जो करेक्ट आंसर है वो सी हो जाएगा। सी का मतलब ये है कि ये ग्वालियर में स्थित है। इनकी लोकेशन कहाँ पे है? ग्वालियर में है। सूर्य भगवान का जो मंदिर है, ये अगर मंदिर परिसर को देखा जाए तो इसमें काफ़ी भव्य प्रतिमा देखी जाती है और सफ़ेद संगमरमर से अंदर काम किया गया है। ऐसे ही ये मंदिर दिखाई देते हैं। इसके बाद आगे चलते हैं, प्रश्न संख्या छः को देखिएगा। तीन जनवरी 2021 को मध्य प्रदेश के भोपाल में स्वामी विवेकानंद पुस्तकालय में किस उत्सव के पहले संस्करण का आयोजन किया गया? ये कौन सा फेस्टिवल था ये आपको बताना है। तो ये ज्ञान उत्सव था, युवा उत्सव था, ज्ञान प्रकाश उत्सव था या युवा प्रकाश उत्सव था, इसमें से कौन सा था देख लीजिएगा और बताइएगा। और इसका जो करेक्ट आंसर है वो इसमें से कौन सा हो जाएगा? देखिए ए वाला हो जाएगा। ए का मतलब ये है कि ज्ञान उत्सव के तौर पे इसे देखा गया था। तीन जनवरी 2021 को इसका पहला संस्करण आयोजित किया जाता है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या सात को देखिए। रामचंद्रिका और कृष्णार्जुन युद्ध, ये किसकी साहित्यिक कृति है? मतलब ये केशव और माखनलाल चतुर्वेदी की है। दो अलग अलग साहित्यकारों के इसमें नाम है। तो रामचंद्रिका को केशव ने लिखा था और जो कृष्णार्जुन युद्ध आप देख रहे हैं ये माखनलाल चतुर्वेदी का है, या फिर चतुर्वेदी और भूषण का नाम है, केशव और भूषण है, या इसमें से कोई नहीं होगा। बताइए कौन से जो ऑथर का पेयर है वो सही होता है। तो आप जानते हैं कि इसका पहला वाला ही होगा, केशव और माखनलाल चतुर्वेदी। मतलब रामचंद्रिका को लिखने वाले कौन थे? केशव थे, और कृष्णार्जुन युद्ध को लिखने वाले माखनलाल चतुर्वेदी जी थे। जो इसमें कवि केशव हैं, इन्हें अगर आप देखें तो इन्हें कठिन काव्य का प्रेत कहा जाता था, मतलब इनकी भाषा अत्यंत क्लिष्ट होती थी। इसके बाद अगले प्रश्न को देखते हैं, प्रश्न संख्या आठ। यहाँ पर दो स्टेटमेंट हैं, उनको देखकर आपको जो करेक्ट है वो चूज करना है। तो इस प्रश्न को ध्यान से देखिएगा। ग्वालियर की स्थापना नौवीं शताब्दी में हुई थी और इस पर गुर्जर प्रतिहार राजवंश, तोमर बघेल कछवाहा और सिंधियों का शासन था। कौन कौन सी डायनेस्टीज यहाँ रूल करती हैं वो दिया है। उसके बाद ये कहा गया कि ओरछा अपने मंदिरों के लिए और महलों के लिए काफ़ी लोकप्रिय है और सोलहवीं शताब्दी में बुंदेला साम्राज्य की ये राजधानी थी। तो आप बताइए कि इसमें से करेक्ट क्या है। ये पूरा प्रश्न आपने देखा, इसका जो करेक्ट स्टेटमेंट है वही आपको चूज करना है। पूरा प्रश्न आप देख पा रहे हैं और इसका जो करेक्ट आंसर है वो सी हो जाएगा। इसमें दोनों सत्य हैं, कुछ भी गड़बड़ नहीं है, और दोनों सत्य हैं तो इसमें ज़्यादा उलझने की आवश्यकता नहीं है। सी वाले पर मार्क करिए और आगे बढ़िए। प्रश्न संख्या नौ, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के आत्मनिर्भर भारत मंत्र के हिसाब से मध्य प्रदेश सरकार एक जिला एक शिल्प वाला जो प्रचार था उसके संबंध में एक अभियान शुरू कर रही है। और हाल ही में मध्य प्रदेश में राग भोपाली नाम की एक प्रदर्शनी का आयोजन किया गया और इसमें किस शिल्प को बढ़ावा देने के लिए इसका आयोजन किया गया था। मतलब ये राग भोपाली नाम की जो प्रदर्शनी होती है इसमें किस चीज़ का या कौन से शिल्प को प्रोत्साहित किया गया था। ये चंदेरी शिल्प है, जरी बारदोजी है जिसे कि जरदोजी भी कहा जाता है, और बाघ प्रिंट है या माहेश्वरी है। बताइए इसमें से कौन सा होगा।
और इसे अगर आप देखें तो इसका करेक्ट आंसर इसमें से कौन सा हो जाएगा? ये बी वाला हो जाएगा। बी का मतलब ये है कि ये जरी जरदोजी को प्रोत्साहित करने के लिए, बढ़ावा देने के लिए बनाया गया था। और 30 दिसंबर 2020 तक जो गोहर में, गोहर महल है भोपाल का, वहाँ पे इसका आयोजन किया जाता है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न संख्या 10, मध्य प्रदेश में हाल ही में elements of quantitative genetics a conceptual approach ये पुस्तक है और इसे लॉन्च किया गया है। तो लॉन्च किसके द्वारा किया गया है ये आपको बताना है। ये मुख्यमंत्री जी हैं या मनोहर मनोरंजन विश्वाल है या स्तुति शर्मा है या इसमें से कोई नहीं, बताइए कौन सा होगा। और इसका जो करेक्ट आंसर है इसमें आप दसवें को देख पा रहे हैं, ए वाला सही होगा। ए का मतलब ये हुआ, इसमें ध्यान से देख लीजिए, ए का मतलब ये हुआ कि शिवराज सिंह चौहान यानी मुख्यमंत्री जो है उन्हीं के द्वारा इसे लॉन्च किया गया था। और जवाहरलाल नेहरू कृषि विश्वविद्यालय के जो जबलपुर के प्रोफेसर हैं स्तुति शर्मा, उनके द्वारा इसे लिखा गया है। और इसके सह लेखक भी हैं, मतलब एक ऑथर ने नहीं लिखा है, इसके साथ सहयोग करने वाले जो व्यक्ति हैं उनका नाम मनोरंजन विश्वाल है। इस प्रकार से नामों को आप देख रहे हैं। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, इसका फिलहाल जो करेक्ट आंसर है, यहाँ पे प्रमोचन करने वाले व्यक्ति का नाम पूछा है तो वो मुख्यमंत्री, लेखक का नाम पूछता तब आप सी वाले को चुनते। प्रश्न संख्या ग्यारह, यहाँ पर कहा गया कि निम्नलिखित में से कौन सा या कौन से कथन भीमा कोरेगांव लड़ाई के संदर्भ में सही है। भीमा कोरेगांव जो बैटल था उसके बारे में तीन स्टेटमेंट दिए हैं, सही जो है वो आपको इसमें से तलाशना है, देख लीजिए। तो एक जनवरी 1818, यहाँ आप देख लीजिए, पेशवा सेना और अंग्रेजों के बीच में भीमा कोरेगांव में एक लड़ाई लड़ी गई थी। यहाँ जो पक्ष है उनको ध्यान दीजिएगा, पेशवा की सेना थी और अंग्रेज थे। ब्रिटिश सेना जिसमें कि मुख्य रूप से दलित सैनिक शामिल थे और उच्च जाति बहुल पेशवा सेना का मुकाबला वो कर रहे थे। लड़ाई में हारने के बाद पेशवा बा, बाजीराव द्वितीय ने महार समुदाय का अपमान किया था और उन्हें अपनी सेना में सेवा को समाप्त करने के लिए कहा था, मतलब उनकी सेवा सेना में समाप्त हो जाती है। तो आप बताइए कि इसमें से भीमा कोरेगांव लड़ाई में कौन कौन से स्टेटमेंट सही बैठते हैं। और इसका अगर आप देखें तो सभी सही है, इसमें जितने स्टेटमेंट आप देख रहे हैं डी वाला इसका परफेक्ट हो जाएगा, पहला दूसरा तीसरा। भीमा कोरेगांव लड़ाई ये एक जनवरी 1818 को जो पेशवा बल है और अंग्रेज उनके बीच में लड़ी जाती है। और इसमें अगर आप देखें तो लड़ाई, लड़ाई में हारने के बाद जो पेशवा रहते हैं बाजीराव द्वितीय, वो महार समुदाय का अपमान करते हैं। इसके बाद अगले प्रश्न को देखते हैं, प्रश्न संख्या बारह, निम्नलिखित में से कौन सा कथन ज्योतिबा फूले के बारे में गलत है? तो इनका जन्म 1826 में महाराष्ट्र के सतारा जिले में हुआ था। इनका परिवार बागवानों और सब्जी किसानों की माली जाति का था, मतलब ये जाति से एक माली थे, ये आप देख रहे हैं। उसके बाद निम्न जाति और अछूत समझे जाने वाले सभी लोगों पर लागू होने वाले दलित शब्द को गढ़ने वाले दलित शब्द के प्रणेता यही थे, ऐसा कहा गया। और 1873 में उन्होंने पुणे में सत्यशोधक समाज यानी सोसाइटी फॉर ट्रूथ सीकर्स इसका गठन किया। तो आप बताइए कि ज्योतिबा फूले के बारे में इसमें से जो स्टेटमेंट है गलत कौन सा है, यहाँ पे इनकरेक्ट आपको चूज करना है, बहुत ध्यान से देखिएगा। और इसका जो करेक्ट आंसर है वो ए वाला हो जाएगा, he was born in Satara district of Maharashtra in 1826, ये वाला जो है यही गलत है। ज्योतिबा फूले का जन्म 11 अप्रैल 1827 को महाराष्ट्र के सतारा जिले में जो कलगुन वाला क्षेत्र है वहां पर हुआ था, ठीक है। तो यहाँ पर जो पहला स्टेटमेंट है वही गलत है, बाकी सब सही। अगले यहाँ देखिए तेरहवें नंबर का, इसमें कहा गया तहजीब उल अखलाक, ये सामाजिक सुधारक अंग्रेजी में इसको कहा गया। और ये किसके द्वारा स्थापित की गई पत्रिका थी आपको बताना है। ये पत्रिका का नाम है तहजीब उल अखलाक। इसको स्थापित करने वाले फाउंडर कौन थे? नीचे नाम दिया है मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, बख्त खां या खान अब्दुल गफ्फार खां या सैयद अहमद खां। इसमें से कौन से महापुरुष थे?
तो इसमें अगर आप देखें तो इसका डी वाला हो जाएगा, ये सैयद अहमद खां के द्वारा स्थापित की गई थी, तहजीब उल अखलाक इसको कहा जाता था। और इसमें अभिव्यंजक गद्य के माध्यम से जो सामाजिक और धार्मिक मुद्दे हैं उसमें लोगों की चेतना को जागृत करने का प्रयास किया गया था। इसके बाद अगले प्रश्न को देखते हैं, चौदहवां, सूची एक को सूची दो से आपको मिलान करना है और बताना है कि इसमें कौन सा किससे मैच करेगा, कोड आपको इसमें से चुनना है। तो एक तरफ शब्दावली दी है यानी कीवर्ड्स दिए हैं और दूसरी तरफ उसका मतलब दिया है। तो बसादी है, गोलमिक है, दीन है और उर है। अब यहाँ पे एक सैन्य इकाई का प्रमुख, जैन तीर्थ, धर्म और ग्राम सभा, कौन सा किससे मैच करेगा, मैच करके देखिए। देखिए इसका बी हो जाएगा, दूसरा, पहला, तीसरा, चौथा और उसी हिसाब से इसे मिला लेंगे। अर्थात बसादी जो होता था ये एक जैन तीर्थ या मंदिर को कहा जाता था और आमतौर पे ये जो शब्द है ये दक्षिण भारत में महाराष्ट्र में यूज़ किया जाता था। आप अगर नितिन सिंघानिया जो आर्ट एंड कल्चर की बुक है उसको पढ़ेंगे तो इसमें ये जितने भी शब्द आपको दिख रहे हैं वो सब मिल जाएंगे। और गौलमिक जो होता था ये वैदिक काल में एक सैन्य इकाई का प्रमुख कहा जाता था। दीन जो होता था ये एक प्रकार का धर्म था मध्यकालीन भारत में, दीन इलाही आपने सुना ही है। और उर क्या था, ये चोल काल में जो ग्राम सभा होती थी उसको कहा जाता था। फिलहाल आगे चलते हैं, प्रश्न संख्या पंद्रह को देखिए। कथकली के बारे में इसमें से इनकरेक्ट क्या है वो आपको चूज करना है। तो भारी श्रृंगार किया जाता है और बहुत ही अचंभे वाली वेशभूषा धारण करके नृत्य किया जाता है। नर्तक कहानियों की भूमिका जिसमें कि राजा होते हैं, देवता होते हैं, राक्षस होते हैं, ये सब होते हैं, उनकी भूमिका निभाते हैं, मतलब वो अलग अलग पात्र होते हैं। शरीर का वजन पैरों के बाहरी किनारों पर होता है जो कि थोड़ा मुड़ा हुआ होता है और घुमावदार होता है। कथकली की जो प्रथा है वो केरल और कर्नाटक में शास्त्रीय नृत्य की परंपरा में जोड़ी जाती है। तो आप बताइए कि इसमें से कथकली के बारे में कौन सा गलत है, जो गलत है वही चुनना है और इसका जो करेक्ट आंसर है वो इसमें से कौन सा होगा बताइए। डी वाला हो जाएगा। यहाँ जैसा कि कहा गया कि क्लासिकल डांस है कहाँ का, क्लासिकल डांस ड्रामा है केरला का और कर्नाटक का, जबकि ये केरल का शास्त्रीय नृत्य है। यहाँ पे अगर देखा जाए तो ये केरल का शास्त्रीय नृत्य है और इसके जो प्रमुख कलाकार हैं उसमें रामन कुट्टी नायर और कलामंडलम गोपी को देखा जाता है, इसमें आप देख रहे हैं। इसके बाद इसके बाद सोलहवें प्रश्न को देखिएगा, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो परौती जो है ये मुगल काल की एक भूमि थी जिसे कि उपजाऊ बनाने के लिए, सक्षम होने के लिए कुछ समय के लिए परती छोड़ना पड़ता था। जैसे जमीन बंजर हो जाती है तो उसको कुछ समय के लिए छोड़ दिया जाता है, तो वो अपना ही रिकवर कर लेती है, उसके अंदर फिर से जो न्यूट्रिएंट्स हैं वो ठीक हो जाते हैं, ऐसा किया जाता है। तो यहाँ वो बताया गया है कि परौती उसको कहा जाता था। उसके अलावा आप देख रहे हैं कि पोलाज ये मुगल काल की एक भूमि थी जिसमें कि लगातार खेती की जाती थी। और जरीब जो था ये मुगल काल में एक माप या भूमि माप का सर्वेक्षण होता था। ठीक है, तो इसमें से जो सही है वो आपको चुनना है, देखकर बताइएगा। प्रश्न आपने देखा और इसके बाद इसका जो करेक्ट आंसर है वो डी वाला हो जाएगा। डी का मतलब ये हुआ कि पहला, दूसरा, तीसरा ये जितने भी हैं ये सभी सत्य हैं। परौती जो होती थी मुगल काल की एक जमीन थी जिसको कि उपजाऊ बनाने के लिए कुछ समय के लिए छोड़ देते थे। जरीब जो होता था ये भूमि मापन का या सर्वेक्षण का तरीका था, इसे आपने देखा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 17 को देखिएगा। बंगाल सती विनियमन अधिनियम ये पारित होने पर बंगाल का गवर्नर जनरल उस समय कौन था? मतलब उस समय जब सती विनियमन अधिनियम पारित होता है तो तत्कालीन गवर्नर जनरल कौन था? तो आप जानते ही इसमें से विकल्प कौन सा होगा। सरल प्रश्न है, आराम से आप चुन सकते हैं। लॉर्ड विलियम बेंटिंक, और इन्हीं के सौजन्य से ये होता भी है अठारह सौ उनतीस में। इसके बाद अगले प्रश्न को देखिए, अठारहवां, कॉन्सिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट। अब यहाँ पे कराची अधिवेशन जो था 1931 वाला इंडियन नेशनल कांग्रेस का, उसके बारे में कहा जा रहा है कि इसकी अध्यक्षता पंडित जवाहरलाल नेहरू ने की थी। डेट देखिएगा 1931 और अध्यक्ष का नाम देखिएगा। उसके बाद ये कहा गया कि इस सत्र में मौलिक अधिकारों और राष्ट्रीय आर्थिक कार्यक्रम पर प्रस्ताव पारित किया गया था।
तो कराची वाला जो कांग्रेस का सेशन था उसके बारे में इसमें से सही कथन कौन सा है ये आपको चूज करना है, अच्छे से देख लीजिए। और इसका जो करेक्ट आंसर है, यहाँ अठारहवें को आपने देखा बी वाला हो जाएगा। बी का मतलब ये हुआ कि इसमें सिर्फ दूसरा वाला सही है जिसमें resolution on fundamental rights and national economic programme was passed in, passed in this session, ये वाला सही है, लेकिन पहला वाला गलत है। इसमें गलत क्यों है? क्योंकि इसमें अगर देखा जाए तो जो कराची सत्र था उसका नेतृत्व सरदार वल्लभ भाई पटेल ने किया था। लाहौर अधिवेशन जो था उसकी अध्यक्षता जवाहरलाल नेहरू के द्वारा की गई थी, वो पीछे ही होता है। 1931 में जो कराची अधिवेशन होता है उसमें वल्लभ भाई पटेल अध्यक्ष होते हैं और इसमें जितना भी आर्थिक कार्यक्रम वगैरह का प्रस्ताव है वो पारित, पारित किया जाता है। साथ ही साथ गांधी इरविन समझौते का समर्थन किया जाता है, मतलब यहाँ पे दोनों को सपोर्ट किया जाता है। और उसके बाद कांग्रेस जो है वो दूसरे गोलमेज सम्मेलन में हिस्सा लेती है। ये कुछ आपने देखा, तो इसका सही कौन सा है? सिर्फ दूसरा वाला, इसलिए हमने बी को चुना है। प्रश्न संख्या 19 को देखिएगा। Which one of the following statement is not related to third Buddhist council? 250 BC की बात हो रही है, यानी 250 ईसा पूर्व के समय की जो तृतीय बौद्ध संगीति थी, बौद्ध सभा थी, उसके संबंध में इसमें से कौन सा गलत है, जो सही ना हो वो तलाशना है आपको। तो ये जो थर्ड बुद्धिस्ट काउंसिल थी ये मगध साम्राज्य के पाटलिपुत्र में आयोजित हुई थी, इसका वेन्यू दिया है और इसकी अध्यक्षता मोगली पुत्तिस ने की थी। और इसका एजेंडा क्या था, मतलब हर संगीति का कुछ ना कुछ पर्पज होता था। तो बौद्ध धर्म के जितने उपखंड थे उसमें जो असहमतियां उत्पन्न हो गई थी उसको निपटाना इसका पर्पज था। मतभेद पहले से ही चल रहे थे, मतलब बुद्ध की मृत्यु के बाद ही बंटवारे की जो संभावनाएं हैं वो दिखने लगती, लेकिन अंत में जो चौथी वाली है उसमें साफ साफ हो जाता है, दो हिस्सों में विभाजित हो जाता है। अशोक ने इस संगीति के बाद बौद्ध धर्म का प्रचार करने के लिए कई समूहों को विभिन्न देशों में भेजा था। तो आप बताइए कि इसमें से जो 19वां आप देख रहे हैं कौन सा जो स्टेटमेंट है वो गलत है, और इसका जो करेक्ट आंसर है वो सी वाला हो जाएगा। Agenda of third Buddhist council, इसका जो एजेंडा दिया है वही गलत है। अगर इसमें देखा जाए तो बौद्ध धर्म की जो अलग अलग शाखाएं थी उसका विश्लेषण करना और उन्हें शुद्ध करना, ये तृतीय बौद्ध संगीति का एजेंडा था। जो ग्रंथों वगैरह का संकलन है वो तो पीछे ही हो चुका है, जो पहली और दूसरी थी उन्हीं में हो चुका था। जो सी वाला है वो गलत है, बाकी सब सही है। अगले प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न संख्या 20 को देखिएगा। भक्ति आंदोलन संत जो है, भक्ति आंदोलन का पूरा जो दौर चला था उसमें रामानंद के संबंध में यहाँ पर आपको कुछ कथन दिए हैं, चार स्टेटमेंट है, उसमें से गलत का आपको तलाश करना है, तो देख लीजिए। पहले वाले में कहा गया कि इनका जन्म इलाहाबाद यानी प्रयागराज में हुआ था। इन्होंने अपने संप्रदाय की स्थापना की और बनारस आगरा में हिंदी के अपने सिद्धांतों का प्रचार किया। इन्होंने जाति व्यवस्था का विरोध किया और समाज के सभी वर्गों को उनकी जाति के रूप में देखे बिना अपने शिष्य के रूप में स्वीकार किया। और उसके बाद कबीर, रविदास, सुरसुरानंद, ये सब इनके शिष्य थे। तो आपको ये बताना है कि इसमें से इनकरेक्ट कौन सा है, यानी गलत की तलाश करनी है। यहाँ बात हो रही है स्वामी रामानंद की, और आप जानते हैं कि कुछ भी गलत नहीं है, मतलब इनके जो शिष्य थे उसमें हर जाति के लोग दिखाई देते थे, जिसमें कि अनंतानंद है, इसके अलावा सुरसुरानंद को आपने देखा, सेन, धन्ना, रविदास, ये सब इनके शिष्य थे। इसके बाद आगे चलते हैं, इसका डी वाला सही है। प्रश्न संख्या 21 को देखिएगा। 21 फरवरी 2020 को आत्मनिर्भर मध्य प्रदेश को बढ़ावा देने के लिए मध्य प्रदेश औद्योगिक विकास निगम के साथ किस संस्था ने एमओयू यानी जो मेमोरेंडम ऑफ यहाँ पे अंडरस्टैंडिंग होती है उस पर हस्ताक्षर किया है। ये आईआईएम इंदौर है, नीति आयोग है, या जो इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट है अहमदाबाद का वो है, या फिर बोथ। बोथ का मतलब कौन सा, पहला और दूसरा, ए और बी वाला, कौन सा होगा इसमें से?
देखिए इसका जो मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग है इसमें करेक्ट आंसर आपका ए वाला हो जाएगा। इक्कीसवें का जो ए वाला ऑप्शन है वो सही होगा। ये संस्था कौन सी है? ये आई I am Indore है, यानी भारतीय प्रबंधन संस्थान इंदौर है, जिसने कि इस एम ओ यू पर हस्ताक्षर किए। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या बाईस को देखिए। राजघाट जल विद्युत परियोजना ये किस नदी पर है बताइए? सरल है और आप जानते हैं कि ये किस नदी पर है, ये बेतवा पर है, ठीक है। इसका जो पहला वाला है वही सही है। उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न संख्या तेईस को देखिए, कुलबेहरा नदी ये मध्य प्रदेश के किस जिले से निकलती है? देवास, बैतूल, जबलपुर, छिंदवाड़ा, इसमें से कौन सा होगा? और आप जानते हैं कि ये जो नदी है ये देवास से निकलती है, इसका जो ए वाला ऑप्शन है वही सही हो जाएगा। मतलब मध्य प्रदेश में चंदेरी से लगभग चौदह किलोमीटर दूर जो ये क्षेत्र है इसमें दिखाई देते हैं। इसके बाद करेक्ट यहाँ आपने देखा, देखिए इसका जो तेईसवां है, तेईसवें का माफ कीजिएगा, इसका जो करेक्ट आंसर है वो छिंदवाड़ा हो जाएगा। इसमें देवास नहीं होगा, छिंदवाड़ा होगा। कुलबेहरा नदी की बात हो रही है, कुलबेहरा नदी का जो उद्गम है वो कौन सा है? ये आपका छिंदवाड़ा से होता है और इसे उस क्षेत्र की यानी छिंदवाड़ा जिले की जीवन रेखा कहा जाता है। छिंदवाड़ा जिले की जो उमरेठ तहसील है वहाँ से इसका उद्गम होता है, तो इसका डी वाला ऑप्शन होगा। नेक्स्ट अगले प्रश्न को देखते हैं, चौबीसवां, consider the following statement. Van Vihar राष्ट्रीय उद्यान ये चार दशमलव चार पाँच वर्ग किलोमीटर के क्षेत्र में फैला है और उन्नीस सौ उनहत्तर, उन्नीस सौ उन्यासी जो है नाइनटीन सेवेंटी नाइन, उसमें इसे राष्ट्रीय उद्यान घोषित किया गया था, ऐसे दिया है। तो आप बताइए कि ये जो वन विहार नेशनल पार्क है इसके बारे में इसमें से कौन कौन से स्टेटमेंट सही है? प्रश्न आपने देखा और इसका जो करेक्ट आंसर है वो सी वाला हो जाएगा, दोनों सही है, इसमें कुछ भी गलत नहीं है, दोनों सही है, तो इसीलिए आगे चलते हैं। प्रश्न संख्या पच्चीस को देखिएगा, consider the following statement, graphite is use in manufacturing of paint, battery and pencil, graphite is found in Betul district. तो आप बताइए कि इसमें से सही कौन सा है? प्रश्न आपने देखा और इसका जो करेक्ट आंसर है वो सी वाला हो जाएगा। सी का मतलब ये हुआ कि इसमें दोनों सही है, ग्रेफाइट के इस्तेमाल के बारे में और कहाँ पर उसकी प्राप्ति होती है, तो बैतूल जिले से मध्य प्रदेश में वो प्राप्त होता है। ये कार्बन का ही एक अपरूप है, आप जानते हैं, मतलब यहाँ पे हीरा और ग्रेफाइट आप देखते हैं अलग अलग रूपों में, तो इसका दोनों वाला ऑप्शन सही है। इसके बाद अगले प्रश्न को देखते हैं, छब्बीसवां, मध्य प्रदेश में ग्वालियर चंबल एक्सप्रेसवे, इसका नाम चेंज कर दिया गया है, नाम नया वाला क्या है वो आपको बताना है, तो इसमें आप जानते हैं कौन सा होगा, देख लीजिए, सी वाला हो जाएगा। ये अटल बिहारी वाजपेयी चंबल प्रोग्रेस वे के तौर पे अब जाना जाएगा, इसका नया नाम यही है। इसके बाद अगले प्रश्न को देखिए, ट्वेंटी सेवन, मध्य प्रदेश में दो हज़ार करोड़ रुपए की लागत से डीआरडीओ की एक रिसर्च लैब किस जिले में खोली गई है, वो जिला आपको बताना है। जिले का यहाँ विकल्प दिया है भोपाल, जबलपुर, मुरैना और उज्जैन। तो आप इसमें देख लीजिए इसका सी वाला हो जाएगा। सी का मतलब यह है कि मुरैना में इसको खोला गया है, इसका जो लोकेशन है वो कौन सा है, मुरैना जिला है। वहाँ पे कैलारस जौरा क्षेत्र जो है वहाँ दो हज़ार करोड़ रुपए की लागत से ये पूरी जो अनुसंधान प्रयोगशाला है इसको खोला गया है और इसके लिए किसानों की जमीन यहाँ अधिग्रहित की गई है जो कि तीन सौ पचास हेक्टेयर के आसपास है। इसके बाद अगले प्रश्न को देखिए, ट्वेंटी एट, हाल ही में केंद्र सरकार ने घोषणा की है कि निर्माणाधीन दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे से वन्य जीवों के पार होने के लिए एक सुरक्षित मार्ग दिया जाएगा और पांच पशु ओवरपास निर्मित किए जाएंगे, ये आप देख रहे हैं। तो यह एक्सप्रेसवे किन राज्यों से होकर गुजरेगा ये आपको बताना है। महाराष्ट्र, गुजरात, राजस्थान, हरियाणा। इसी प्रकार से अन्य राज्यों के नाम जिसमें कि महाराष्ट्र, गुजरात, राजस्थान और मध्य प्रदेश आप देख रहे हैं। इसके बाद महाराष्ट्र, राजस्थान, मध्य प्रदेश इस प्रकार से, या महाराष्ट्र, गुजरात, मध्य प्रदेश, राजस्थान और हरियाणा, कौन कौन से राज्यों से होकर ये गुजरेगा।
और इसका डी वाला सही है, ये महाराष्ट्र, गुजरात, मध्य प्रदेश, राजस्थान और हरियाणा इनको कवर करेगा और 2022 तक इस प्रोजेक्ट को पूरा कर लिया जाएगा ऐसा कहा जा रहा है। 29 को देखिए, यहाँ पे world wild life fund for nature, इसके बारे में कहा गया कि इसके द्वारा विकसित एक online tool water risk filter, इसके हिसाब से 2050 तक 30 भारतीय जो शहर हैं वो पानी के जोखिम का सामना करेंगे। और इन 30 शहरों में इंदौर को कौन सी पोजीशन पे रखा गया है? पानी का संकट मतलब पीने योग्य जो भूमिगत जल है वो तेजी से कम होता जा रहा है, नीचे गिरता जा रहा है। तो ऐसी कंडीशन भयंकर है। तो आने वाले समय में यानी 2050 का समय बहुत दूर नहीं है, तो वहाँ पर कौन से 30 शहर ऐसे हैं जो कि इसका सामना करेंगे। और उसमें से इंदौर का नाम, इंदौर का स्थान कौन सा है ये आपको देखना है। तो पहला है, दूसरा है, तीसरा, चौथा, कौन सा होगा? देखिए इसका बी हो जाएगा। बी का मतलब यह है कि ये दूसरा स्थान, मतलब दूसरे स्थान पर इंदौर है। इसमें इंदौर को दूसरा स्थान दिया गया है, जबलपुर पहले स्थान पे, माफ कीजिएगा जयपुर जो है वो पहले स्थान पे है, ठाणे जो है वो तीसरे स्थान पे। जयपुर मतलब राजस्थान का जो शहर है वो यहाँ पे पहले स्थान पे, और ठाणे जो मुंबई का है मतलब महाराष्ट्र का, वो इसमें तीसरे स्थान पे। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न को देखते हैं। थर्टी, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पन्ना राष्ट्रीय उद्यान उन्नीस सौ इक्यासी में स्टैब्लिश किया गया था और प्रोजेक्ट टाइगर के तहत 1990 के दशक में शुरुआत किया गया। ये बाघ आरक्षित क्षेत्र है, मतलब उस समय से प्रोजेक्ट टाइगर के तहत एक टाइगर रिजर्व का दर्जा दिया जाता है। और यूनेस्को ने पन्ना टाइगर रिजर्व को अभी हाल ही में बायोस्फीयर रिजर्व का दर्जा दिया है। तो आप बताइए कि इसमें से सही कौन सा है? पन्ना टाइगर रिजर्व के बारे में बात हो रही है और इसका सभी सही है। अभी लेटेस्ट वाला यही बायोस्फीयर रिजर्व बना है भारत में, इसे आपने देखा तो डी वाला ऑप्शन हो जाएगा। थर्टी वन को देखिए, थर्टी वन में ये कहा गया कि सुभद्रा कुमारी चौहान समारोह जो है ये कहाँ पर आयोजित किया गया? सुभद्रा कुमारी चौहान जो समारोह है इसकी हेल्ड वाली जो लोकेशन है वो आपको बतानी है। शाजापुर है, उज्जैन है, जबलपुर है, ग्वालियर है, इसमें से कौन सा होगा? और इसका जो करेक्ट आंसर है वो इसमें से हो जाएगा सी वाला, यानी जबलपुर। ठीक है, जबलपुर इसकी लोकेशन हो जाएगी। यहाँ पर इसका आयोजन किया गया और इसमें हिंदी साहित्य के जितने कार्यक्रम हैं वो सब होते हैं। थर्टी टू को देखिएगा, भारत भवन भोपाल का विंग नहीं है, इसमें से कौन सा उसका विंग नहीं है आपको चुनना है। तो रूपंकर, ये ललित कला संग्रहालय यहाँ आप देख रहे हैं, वागर्थ भारतीय कविता का केंद्र, अनहद ये शास्त्रीय लोक संगीत का केंद्र है, और छवि जो है ये प्रदर्शनों की सूची है, इसमें से कौन सा होगा? तो देखिए इसका जो करेक्ट आंसर है वो डी हो जाएगा, यानी छवि यहाँ पे आप नीचे देख रहे हैं ये रिपेरेटरी के तौर पे देखा जा रहा है, तो ये एक प्रदर्शनों की सूची है, ये इसका अंग नहीं है। मतलब इसमें छह विंग हैं, तो छह विंगों में आप देखते हैं रूपंकर है, रंगमंडल है, निराला सृजन पीठ है, वागर्थ है, अनहद है और छवि। इसके बाद छवि में दिक्कत क्या है? छवि जो है वो क्लासिकल सिनेमा के लिए एक केंद्र है, न कि प्रदर्शनों की सूची है, तो ये गलत तरीके से लिखा हुआ है। इसके बाद अगले प्रश्न को देखिए, थर्टी थ्री, प्रश्न संख्या तैंतीस को देखिएगा। मध्य प्रदेश के मकबरों के संदर्भ में इसमें से कथन दिए हैं, उस पर आपको विचार करना है। तो कहा गया कि रानी गिरधर बाई का जो मकबरा है वो मंडला में है और उसके बाद मुमताज महल का जो मकबरा है ये बुरहानपुर में है। तो इसमें से सही कथन कौन सा है ये आपको चूज करना है, नीचे विकल्प दिए हैं, देखकर बताइए। और थर्टी थ्री का जो करेक्ट आंसर है वो सी हो जाएगा, यानी पहला और दूसरा दोनों इसमें सत्य हैं। रानी गिरधारी बाई जो है उनका मकबरा ये मंडला में है और मुमताज महल का मकबरा ये मध्य प्रदेश में जो बुरहानपुर जिला है वहाँ पे है, मतलब अस्थायी रूप से यहाँ दफन किया गया था इस प्रकार से। ठीक है, इसके बाद आगे चलते हैं। प्रश्न संख्या चौंतीस को देखिए, इसमें दो स्टेटमेंट है और जो इनकरेक्ट है वो आपको चूज करना है। तो पहले वाले में कहा गया कि शिखर पुरस्कार ये वर्ष उन्नीस सौ अस्सी इक्यासी इसमें स्टैब्लिश किया गया था और ये राज्य स्तरीय पुरस्कार है। यह साहित्य, संगीत, रंगमंच और दृश्य कला के क्षेत्र में जो लोग होते हैं, उत्कृष्ट प्रदर्शन करते हैं, उनको सम्मानित करने के लिए दिया जाता है। तो इसमें से गलत आपको बताना है कि शिखर अवार्ड के बारे में गलत क्या है, देख लीजिए। और इसका डी हो जाएगा ना तो पहला गलत है ना दूसरा गलत है, दोनों बात सही है। आगे बढ़ते हैं और इसमें जो पुरस्कार की राशि है वो कितनी है, एक लाख रुपए के आसपास है, काफ़ी अच्छी राशि है। इसके बाद थर्टी फाइव को देखिए, मध्य प्रदेश की कितनी महिला हॉकी खिलाड़ियों ने रियो ओलंपिक 2016 में भारत को लीड किया था? ये पांच खिलाड़ी थी, छः थी, सात थी या आठ थी? तो यहाँ अगर देखा जाए तो इनकी संख्या कितनी थी, ये सात थी टोटल। इनमें नाम अगर आप देखना चाहें तो सुशीला चानू थी, ये कप्तान थी, पूनम रानी, रेणुका यादव, मोनिका, प्रीति दुबे, अनुराधा देवी, इसके अलावा एच एल फेली, ये सब नाम इसमें देखे जाते हैं। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो कौन सा होगा, इसमें से सी वाला हो जाएगा, यानी सात। इसके बाद अगले प्रश्न को देखते हैं, प्रश्न संख्या छत्तीस। यहाँ पे कहा गया है, इसके शब्द को आप देख लीजिए, ये डायोस्पायरर मेलानो क्विस्लोना है, इसे आप देख रहे हैं, ये डायोस्पायरर मेलानो क्विस्लोना है। तो इसका जो वैज्ञानिक नाम है ये आपको इसमें से दे दिया है और इसका जो ओरिजिनल नाम है वो बताना है। मतलब ये जो आप देख रहे हैं ये साइंटिफिक नेम है, इसका ओरिजिनल नाम क्या है, ये खैर है, सागौन है, तेंदू का पत्ता है या बांस का वृक्ष है। इसमें अगर देखा जाए तो इसका करेक्ट आंसर सी हो जाएगा, ये तेंदू पत्ते को कहा जाता है, मतलब तेंदू वृक्ष जो होता है उसको कहा जाता है। इसे आपने देखा। और भारत में जो आधे से अधिक तेंदू पत्ते का उत्पादन है वो मध्य प्रदेश राज्य से ही होता है। और इसका उपयोग किस लिए होता है, तो इसकी जो पत्तियां होती हैं वो बीड़ी बनाने के लिए यूज़ की जाती हैं, ठीक है। तो ये गृह उद्योग के तौर पे महिलाएं बीड़ी बंडल, बीड़ी के बंडल बनाती हैं और बेचती हैं, ये सब ऐसे यूज़ होता है। अब इसके बाद आगे चलते हैं, प्रश्न संख्या सैंतीस को देखिएगा, कॉन्सिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट. अब यहाँ पे तीन अलग अलग दिए हुए हैं। तो पहले वाले में कहा गया कि कॉपर ये प्राप्त होता है जो इग्नियस रॉक्स होती हैं और मेटामॉर्फिक रॉक्स होती हैं उसमें पाया जाता है। यह बिजली का बहुत अच्छा संवाहक है और इसका उपयोग जो इलेक्ट्रिकल इंस्ट्रूमेंट होते हैं उसमें किया जाता है। दुनिया में अगर देखा जाए तो सबसे बड़ा जो तांबे का शीर्ष उत्पादक राज्य है वो चिली है, मतलब देश की बात हो रही है। तो इसे आप देख लीजिए और बताइए कि इसमें से सही कौन सा है। यहाँ पर बात की जा रही है कॉपर की। पहले वाले में इसके प्राप्ति का स्थान बताया गया कि जो आग्नेय चट्टानें और रूपांतरित चट्टानें होती हैं उसमें इसकी प्राप्ति होती है। वैसे ही दो स्टेटमेंट और थे। देखिए इसका जो करेक्ट आंसर है वो डी वाला हो जाएगा। इसमें तीनों सत्य हैं, कुछ भी दिक्कत नहीं है। तांबे के बारे में जितनी भी चीज़ें हैं वो सही है। तांबा आग्नेय और जो कायांतरित चट्टानें होती हैं उसमें पाया जाने वाला एक गुड कंडक्टर है इलेक्ट्रिसिटी का, और बिजली के जो इंस्ट्रूमेंट उपकरण आदि होते हैं उसमें इसकी बाइंडिंग की जाती है, यूज़ किया जाता है इसको। और बिजली के जो उपकरण है उसमें चालीस प्रतिशत तांबे का इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा चिली जो है वो अब तक दुनिया का सबसे बड़ा तांबा उत्पादक है, इसे आप देख रहे हैं। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न को देखते हैं। तो प्रश्न संख्या अड़तीस को देखिएगा, जनगणना 2011 के संदर्भ में दो स्टेटमेंट हैं। पहले वाले में कहा गया कि मध्य प्रदेश की जो रैंक है वो भारत में सेकंड है एसटी पॉपुलेशन के मामले में, यानी जो शेड्यूल्ड ट्राइब की पॉपुलेशन है उसमें मध्य प्रदेश भारत में दूसरे स्थान पर है। और एससी की जो पॉपुलेशन है उसके मामले में एमपी का स्थान भारत में आठवां है। तो आप बताइए कि इसमें से सही कौन सा है। यहाँ पे एस सी एस टी जो पॉपुलेशन है उसकी बात की जा रही है।
और इसका जो करेक्ट आंसर है वो इसमें से हो जाएगा, इसे ध्यान से देखिएगा, इसका कौन सा है, ये बी वाला हो जाएगा। बी का मतलब ये हुआ कि दूसरा वाला सही है लेकिन जो पहला वाला है वही गलत है, ठीक है। मतलब मध्य प्रदेश एसटी जनसंख्या के मामले में भारत में पहली पोजीशन पे और एससी जो जनसंख्या है मतलब शेड्यूल कास्ट वाली जो आबादी है उसके मामले में आठवें स्थान पे। तो दूसरा सही है, पहला गलत है। प्रश्न संख्या उनतालीस को देखिएगा। 26 जनवरी 2021 को मध्य प्रदेश के किसान कल्याण और कृषि विकास मंत्री कमल पटेल ने, अब यहाँ पे एक ब्लैंक स्पेस दिया हुआ है, जो स्थान का नाम है वो भरना है आपको, वहां पर प्रदेश की पहली फसल ओडीपी ओपीडी सेवा का शुभारंभ किया। जो फसल ओपीडी सेवा है उसका शुभारंभ कहाँ पर किया गया? ये हरदा में किया गया, भोपाल या विदिशा या जबलपुर, कौन सा स्थान होगा? और इसका अगर आप देखें तो ए वाला हो जाएगा। ए का मतलब यह है कि हरदा में इसका पहली बार लॉन्च किया गया या उद्घाटन किया गया। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न को देखते हैं। ओपीडी का संबंध उपचार से होता है तो यहाँ फसलों का उपचार किया जाएगा। मध्य प्रदेश देश का कौन सा राज्य अभी हाल ही में बन गया है जिसने कि संग्रहालयों और स्मारकों के प्रवेश के लिए, मतलब वहां पे एंट्री के लिए ई टिकट व्यवस्था को लागू कर दिया है। पहले क्या होता था, टिकट ऐसे हैंड इन हैंड लॉन्च होता था, लेकिन अभी क्या है, ऑनलाइन टिकट बुक हो जाएगा। तो इस प्रकार का है। और यहाँ पर पर्यटक जो है वो रुपे कार्ड का यूज़ कर सकते हैं, मतलब उसके थ्रू पेमेंट कर सकते हैं। तो आप बताइए कि ये कौन सी पोजीशन पे है, पहली पोजीशन पे, सेकंड है, थर्ड है या फोर्थ है? तो ये पहले स्थान पर है। इस प्रकार का ये देश का पहला राज्य है जहाँ पर ये जो ई टिकट वाली सेवा है ये शुरू हुई है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, जो उषा ठाकुर हैं, पर्यटन और संस्कृति मंत्रालय की मंत्री, उनके द्वारा इसे मिंटो हॉल में लॉन्च किया गया है। इसके बाद अगले प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न संख्या इकतालीस, मोतीलाल वोरा के बारे में यहाँ कुछ स्टेटमेंट दिए हैं, टोटल है तीन। अब इसके बारे में आपको बताना है। तो पहले वाले में कहा गया कि उन्होंने तेरह जो मार्च का तेरह मार्च की तारीख थी उन्नीस सौ पचासी वाली, वहां से लेकर उन्नीस सौ अट्ठासी तक अपनी जो मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं उनके रूप में काम किया था। और उत्तर प्रदेश के ये राज्यपाल भी रह चुके हैं और 21 दिसंबर 2020 को इनका देहांत हो गया। तो आप बताइए कि मोतीलाल वोरा के बारे में इसमें से कौन से स्टेटमेंट सही है? इसका डी हो जाएगा, तीनों सत्य हैं, कुछ भी दिक्कत नहीं है। अगले प्रश्न को देखिए, प्रश्न संख्या बयालीस, हमारा घर हमारा विद्यालय, ये अभियान मध्य प्रदेश सरकार ने किस तारीख को शुरू किया था? ये एमपी गवर्नमेंट का अपना इनिशिएटिव है, तो इसको कब लॉन्च किया गया था, तारीख आपको बतानी है। और इसका जो करेक्ट आंसर है वो इसमें से हो जाएगा सी वाला। सी का मतलब यह है कि 6 जुलाई 2020 को इसको लॉन्च किया गया था। कोविड महामारी के दौरान जो शैक्षणिक गतिविधियां हैं वो एकदम से ठप हो जाती हैं, तो हमारा घर हमारा विद्यालय यानी घर पर ही स्कूल हो गया, ये वाली जो योजना है ये 6 जुलाई 2020 से लॉन्च होती है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या तिरालीस को देखिएगा। मध्य प्रदेश में इंतजार आपका, ये जो सोशल मीडिया अभियान है इसका पर्पस क्या है? ये नए प्रतिष्ठानों के लिए उद्योगपतियों को आकर्षित करेगा, प्रत्यक्ष विदेशी निवेश को आकर्षित करेगा, तकनीकी निवेश को आकर्षित करेगा, पर्यटकों को आकर्षित करेगा। इसमें से कौन सा पर्पज इसका होगा बताइए। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो डी हो जाएगा, मतलब जो टूरिस्ट है उनको अट्रैक्ट करने के लिए इसको शुरू किया गया। इसके बाद अगले प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न संख्या चौवालीस, हाल ही में भारतीय रेलवे ने किस स्थान पर सोलर प्लांट स्थापित किया है जो कि सीधे रेलवे ओवरहेड लाइनों में ऊर्जा की पूर्ति करेगा? ये बीना है, शहडोल है, रीवा है या इटारसी है, इसमें से कौन सा होगा?
तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो ए वाला हो जाएगा, बीना है ये। ये जो क्षेत्र है ये कौन सा है? बीना है। और भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड के सहयोग से इसको शुरू किया गया है और इसमें जो स्थापित क्षमता है वो कितनी है सौर ऊर्जा सौर ऊर्जा संयंत्र की? ये एक दशमलव सात मेगावाट है। बहुत ज़्यादा नहीं है, लेकिन सौर ऊर्जा की बात हो रही है तो ज़्यादा ही है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या 45 को देखिएगा। इसमें कहा जा रहा है कि मध्य प्रदेश का जो श्योपुर जिला है वहाँ पे हीरे हीरा गाँव है, मतलब श्योपुर जिले का हीरा गांव है, वहाँ पे आंगनबाड़ी कार्यकर्ता कौन है जिन्हें कि राष्ट्रीय महिला आयोग ने 31 जनवरी 2020 को कोविड विमेन वॉरियर नाम के जो सम्मान है उससे सम्मानित किया है। ये कौन सी महिला है? ये नाजिरा खान है या फिर जुबीन ईरानी है या नादिरा बेगम है या अफरोज़ है? इसमें से किसका नाम होगा? तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो ए हो जाएगा, यानी ये नाजिरा खान है या नजीरा खान जिन्हें कहा जाता है, इनको इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने राष्ट्रीय महिला आयोग द्वारा कोविड महिला योद्धा पुरस्कार के लिए नामांकित होने के लिए श्योपुर जिले की जो आंगनबाड़ी कार्यकर्ता है नाजिरा खान, उनको शुभकामनाएं दी। ठीक है, तो ये चीज़ें हैं, इसका जो ए वाला ऑप्शन है वो सही। इसके बाद अगले प्रश्न को देखते हैं, फोर्टी सिक्स, एक से लेकर 15 अगस्त 2020 यानी पूरा जो एक पखवाड़ा था उसमें जन जागरूकता अभियान एक मास्क एक यहाँ जो इसका स्लोगन है उसे भी देख, देख लीजिएगा। जन जागरूकता अभियान था और इसका नाम क्या था? एक मास्क अनेक जिंदगी। मध्य प्रदेश में इसको किसके द्वारा, मतलब कौन सी मिनिस्ट्री के द्वारा लॉन्च किया गया है, ये आपको बताना है। प्रश्न आप देख रहे हैं, urban development and housing ministry है या फिर public health and family welfare ministry है या आयुष मिनिस्ट्री है या टूरिज्म मिनिस्ट्री है, इसमें से कौन सा मंत्रालय है? तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो ए हो जाएगा, ये अर्बन डेवलपमेंट और हाउसिंग मिनिस्ट्री है, इसका जो ए वाला ऑप्शन है वो सही। अगले प्रश्न को देखते हैं, मास्क बैंक स्थापित किया गया था और मुफ्त में जो मास्क है वो बांटा जा रहा था। प्रश्न संख्या सैंतालीस, यहाँ पर दो स्टेटमेंट है, उस पर आपको विचार करके जो इनकरेक्ट है, गलत है, वो तलाशना है। तो प्रश्न को ध्यान से देखिएगा, यहाँ पर यह कहा गया, इसे ध्यान से देख लीजिए, नवंबर 2020 तक मध्य प्रदेश में कुल बिजली उत्पादन क्षमता जो है वो पच्चीस हज़ार चौंसठ दशमलव पाँच तीन मेगावाट थी और कुल स्थापित जो विद्युत क्षमता थी उसमें से करीब सात हज़ार एक सौ सत्तासी दशमलव छः दो मेगावाट ये राज्य उपयोगिताओं के तहत और छः हज़ार नौ सौ छब्बीस दशमलव जीरो नौ मेगावाट ये केंद्रीय उपयोग जो उपयोगिताएं थी उनके तहत लाई गई है। तो इसमें से इनकरेक्ट क्या है ये बताना है, देख लीजिए। और इसका डी हो जाएगा, कुछ भी गलत नहीं है, सब सही है। जो दोनों स्टेटमेंट आप देख रहे हैं दोनों सही है। आगे चलते हैं, प्रश्न संख्या अड़तालीस, मध्य प्रदेश की अर्थव्यवस्था के संबंध में यहाँ पर कुछ स्टेटमेंट दिए हैं, उस पर आपको विचार करके जो करेक्ट है वो चूज करना है। तो यहाँ देखिए, राज्य की सकल मूल्य वर्धित यानी जो जीवीए है, ग्रॉस वैल्यू एडेड जिसे कहा जाता है, 2011-12 में तैंतीस दशमलव आठ पाँच फीसदी थी और 2019-20 का जो समय था उसमें ये छप्पन दशमलव सात जीरो फीसदी हो गया है, मतलब इसमें वृद्धि हुई है। और मौजूदा कीमतों पर 2019-20 के लिए मध्य प्रदेश का सकल राज्य घरेलू उत्पाद यानी जीएसडीपी जो है ये नौ दशमलव जीरो सात ट्रिलियन यानी जो यूएस डॉलर में अगर देखा जाए तो एक सौ उनतीस दशमलव सात तीन बिलियन रहा है, ऐसे दिया है। आप ये बताइए कि इसमें से कौन सा कथन जो है वो सही है। यहाँ पे इकोनॉमी के बारे में कहा जा रहा है, राज्य की इकोनॉमी।
और इसका सी हो जाएगा, दोनों सत्य है, इसमें कुछ भी दिक्कत नहीं है। यहाँ जीवीए के बारे में जो इंप्रूवमेंट दिखाई गई है, मतलब 33 से लेकर ये 56 पहुंच गया है, वो सही है। और यहाँ जो इसका आंकड़ा है नौ दशमलव जीरो सात ट्रिलियन वाला, वो भी सही है। तो इसका बोथ वाला जो ऑप्शन है उसे हम चूज करते हैं। आगे चलते हैं, अगले प्रश्न को देखते हैं। 49, स्वच्छ सर्वेक्षण का जो पांचवां संस्करण है उसमें 10 लाख से अधिक आबादी वाले शहरों की सूची में सबसे नीचे स्थान पर या सबसे निचले स्थान पर कौन सा शहर है? जो टॉप है वो नहीं पूछा जा रहा है, जो बॉटम से टॉप किया है उसको आपको बताना है। तो ये पटना है, बिहार का, बिहार की जो राजधानी है पटना, वो यहाँ पे सबसे गंदे शहर के तौर पर देखा गया है। इसके बाद 50 को देखिएगा, पंख अभियान ये किस राज्य में शुरू किया गया है, मतलब ये किस राज्य का है ये आपको बताना है। तो आप जानते हैं कि इसमें से किसी का भी नाम सही नहीं बैठता है। पंख जो अभियान है या पंख इनिशिएटिव है वो नॉन ऑफ द एबव इसमें से होगा। तो फिर शुरू किसके द्वारा किया गया है? ये मध्य प्रदेश के जो मुख्यमंत्री हैं शिवराज सिंह चौहान, उनके द्वारा इसे लॉन्च किया गया है। 24 जनवरी 2021 को जो राष्ट्रीय बालिका दिवस था उसके अवसर पर लॉन्च किया गया था। यहाँ पे पंख का मतलब यह है कि पी फॉर प्रोटेक्शन है, ए फॉर यहाँ अगर देखा जाए तो अवेयरनेस है, एन फॉर न्यूट्रिशन है, के फॉर नॉलेज है और एच फॉर हेल्थ है। इस प्रकार से, और ये एक साल तक चलने वाला अभियान है। तो इसका डी वाला ऑप्शन होगा। इसमें सही राज्य कौन सा होगा? मध्य प्रदेश होगा। इसके बाद 51 को देखिएगा, अक्सर खबरों में रहने वाली ओडिशा की ऋषिकुल्या नदी ये किससे जुड़ी हुई है? मतलब ऋषिकुल्या का नाम हम लोग इतना ज़्यादा चाव के साथ क्यों लेते हैं? तो ये ऑलिव रिडले के साथ कनेक्शन रखती है, स्टार फिश का घर है, घड़ियाल यहाँ रहते हैं, या यहाँ पे मैंग्रोव है, बताइए। तो इसमें आप जानते हैं कि ऑलिव रिडले वाला क्षेत्र ही है ओडिशा, तो ओडिशा के नाम से भी आप आराम से गेस कर सकते थे। मतलब यहाँ अगर आप देखें तो भितरकनिका जो पूरा क्षेत्र है वहाँ पे, और उसके अलावा ऋषिकुल्या का जो तट है ये ऑलिव रिडले का घर है। घर नहीं है मतलब वहाँ पे अंडे देने के लिए प्रजनन के उद्देश्य से आते हैं, फिर वो अपने रास्ते समुद्र में चले जाते हैं और इनके जो बच्चे हैं जब अंडों से निकलते हैं तो वो अपने से चलकर समुद्र में पहुँच जाते हैं, लेकिन बीच में दुर्घटना होती है तो मारे जाते हैं। उसके बाद अगले प्रश्न को देखिए 52, सिमलीपाल नेशनल पार्क ये ओडिशा के किस शहर में है? ये झारसुगुड़ा में है, भुवनेश्वर में है, मयूरभंज में है या मलकानगिरी में है? वैसे तो हम लोग पढ़ लेते हैं कि सिमलीपाल उड़ीसा में है, लेकिन इसमें से लोकेशन अगर देखी जाए तो ये अगर पूरा इसका करेक्ट आप देखें तो मयूरभंज में पड़ता है। इसकी लोकेशन कहाँ होगी? उड़ीसा का जो मयूरभंज जिला है वहाँ पे है। और इसमें इसका जो क्षेत्रफल है वो 1750 स्क्वायर किलोमीटर है टोटल। ये टाइगर रिजर्व के तौर पे भी देखा जाता है और 2009 में इसे यूनेस्को का जो मैन एंड बायोस्फीयर वाला जो प्रोग्राम था उसके अंतर्गत लाया जाता है। ये आपने देखा। इसके बाद आगे चलते हैं 53 को देखते हैं। गुजरात में ड्रैगन फ्रूट का एक नया नाम सामने आया है, तो इसका नया नाम क्या रखा गया? मतलब ड्रैगन फ्रूट वो पहले का नाम था, ये पीछे भी आपने जो पिछला टेस्ट है उसमें देखा है। ड्रैगन फ्रूट एक प्रकार का फल है जो कि कैक्टस टाइप के पौधे पर उगता है और इसके जो फूल होते हैं वो कमल के फूल के समान होते हैं। इसीलिए गुजरात राज्य सरकार ने फैसला लिया है कि इसका नाम ड्रैगन फ्रूट कुछ अच्छा नहीं लगता है, तो इसका नाम अब बदल कर रख दिया जाएगा कमलम, क्योंकि इसका जो फूल है वो कमल की पंखुड़ियों जैसा दिखाई देता है। इसके बाद अगले प्रश्न को देखते हैं 54, 2020 तक दुनिया भर में सबसे बड़े बॉक्साइट के भंडार वाले देशों का सही यहाँ पे क्रम आपको बताना है। तो ये जो ऑर्डर है ये कैसा होगा? डिसेंडिंग ऑर्डर होगा, मतलब जो ज़्यादा भंडार वाला है उसको पहले रखेंगे और जो सबसे कम भंडार वाला है उसको सबसे बाद में रखेंगे। तो यहाँ गिनी, ऑस्ट्रेलिया, वियतनाम और ब्राज़ील है, उन्हीं को अरेंज किया गया है। यहाँ चार क्रम दिए हैं, कौन सा क्रम सही होगा?
इसका ए वाला हो जाएगा, यहाँ इसे आप देख लीजिए, इसका जो ए वाला ऑप्शन है वो सही हो जाएगा। ए का मतलब ये है कि गिनी या गुएना जिसे आप कहते हैं, इसके बाद ऑस्ट्रेलिया है, फिर वियतनाम है, फिर ब्राज़ील है। ऑस्ट्रेलिया में जो बॉक्साइट का भंडार है वो करीब पाँच दशमलव एक बिलियन मीट्रिक टन है। वियतनाम में अगर आप देखें तो तीन दशमलव सात है, ब्राज़ील में अगर आप देखें तो दो दशमलव सात है, ऐसे होता है। और बॉक्साइट एल्यूमिनियम का अयस्क है, ये आप जानते ही हैं। इसके बाद आगे चलते हैं, अगले प्रश्न को देखते हैं। 55 कॉन्सिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट। यहाँ बनिहाल दर्रा और पीर पंजाल रेंज का कनेक्शन बताया गया है, मतलब ये कहा जा रहा है कि बनिहाल दर्रा पीर पंजाल रेंज में स्थित एक लोकप्रिय दर्रा है और यह बनिहाल को काजीगुंड से जोड़ता है। इसे जवाहर सुरंग भी कहा जाता है। तो आप बताइए कि बनिहाल दर्रे के बारे में यानी बनिहाल पास के बारे में इसमें से सत्य कौन सा है। क्वेश्चन नंबर 55 आपने देखा और इसका जो करेक्ट आंसर है वो डी हो जाएगा। ये सभी सत्य है। बनिहाल पास जो है ये पीर पंजाल रेंज में है, पॉपुलर पास है, इसमें कोई डाउट नहीं है। और ये बनिहाल और जो काजी गुंड, काजी गुंड नाम का क्षेत्र है उसको जोड़ने का काम करता है। जवाहर टनल इसी में स्थित है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर जो 55 था उसे आपने देखा, इसका डी हो जाएगा। प्रश्न संख्या छप्पन को देखिए, which of the following is not tributary of Tapi river. यहाँ पर ताप, ताप्ती नदी की बात नहीं हो रही है, ये तापी नदी है। तो कौन सी नदी तापी नदी को सपोर्ट नहीं करती है? पूर्णा, बिंदुसार, वाघुर और आनेर, बताइए। तो इसमें से बी वाला हो जाएगा, बिंदुसार नदी ये गोदावरी की सहयोगी है, न कि तापी की, इसे आपने देखा। अगले प्रश्न को देखते हैं, गोवर्धन, ये आप इसे गोवर्धन मत समझ लीजिएगा, ये गोवर्धन है, अलग अलग है, ठीक है। तो ये योजना किसके द्वारा शुरू की गई है? Ministry of agriculture and farmer welfare, rural development, जल शक्ति मंत्रालय, या इसमें से कुछ नहीं? तो इसे आप जैसा कि देख रहे हैं, गोवर्धन योजना, ये सी वाला इसका सही होगा, मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति के द्वारा इसको लॉन्च किया गया है, ठीक है। जल मंत्रालय जो सरकार का है उसके द्वारा ये एकीकृत पोर्टल के तौर पे लॉन्च की गई है। मतलब इसमें इसका फुल फॉर्म है galvanising organic bio agro resources Dhan, मतलब ये पूरा शॉर्टकट में कहा जाता है गोवर्धन, इसे लॉन्च किया गया। 2018 की योजना है, कोई नई नहीं है, लेकिन इसका जो क्रियान्वयन है वो वर्तमान में हो रहा है, इसलिए चर्चा का है, ठीक है। तो सी वाला हो जाएगा। इसके बाद 58 को देखिए, 58 में ये कहा गया कि निम्नलिखित में से किसे लैमरजेरियम कहा जाता है। ये जो नाम है ये लैमरजेरी जेजियर है और इसे इसमें से कौन सा जंतु है जिसे कि इस नाम से संबोधित किया जाता है? ये अगर देखा जाए तो वॉल्चर को कहा जाता है, मतलब ये बर्डेड वॉल्चर है, या फिर ग्रेट इंडियन बस्टर्ड है, या फिर ये स्नो लेपर्ड है, या फिर यॉक है, इसमें से कौन सा होगा? ये जानवर के बारे में पूछा जा रहा है। और इसका जो करेक्ट स्टेटमेंट है इसमें से आप देख लीजिए कौन सा है, ए वाला हो जाएगा। ये दाढ़ी वाला गिद्ध होता है जिसको कि यहाँ रखा गया है, तो इसका जो संबोधन है इसे आपने देखा। आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न को देखते हैं। मतलब आईयूसीएन की जो खतरे वाली श्रेणी है, यानी यहाँ अगर देखा जाए तो जो थ्रेटेंड कैटेगरी होती है उसमें इसको डाला गया है। गिद्धों की आबादी वैसे भी कम हो रही है, इसमें कोई डाउट नहीं है। 59 को देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा शहर छियासी डिग्री जो ईस्टर्न देशांतर है, यानी यहाँ पे जो लॉन्गिट्यूड है उसकी बात हो रही है, यहाँ पर इसके पास नहीं पाया जाता है। मतलब 86 डिग्री ईस्ट वाला जो लॉन्गिट्यूड है उसमें कौन सा देश नहीं पाया जाता है उसके पास में? समस्तीपुर, यहाँ पे शहर की बात हो रही है, इसे देखिएगा। तो इसे देख लीजिए, समस्तीपुर, कोडरमा, ढेंकलाल और नवादा, इसमें से कौन सा होगा? Which of which one of the following cities do not lie near the 86 degree east longitude.
और इसका जो करेक्ट आंसर है वो इसमें से हो जाएगा डी वाला। डी का मतलब ये है कि ये नवादा है, ठीक है। नवादा जो है वो इसके पास में लाई नहीं करता है। समस्तीपुर का जो देशांतर है वो इससे दूर है, यहाँ अगर देखा जाए, और इसमें जो बाकी है वो सब सही होते हैं। आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न को देखते हैं। साठवें नंबर का प्रश्न देखिए, which of the following pair is not match correctly. Mount K two Godwin Austen जो है इसकी ऊंचाई दी हुई है 8611 मीटर। इसके बाद ल्होत्से जो है इसकी ऊंचाई दी हुई है 8516, मकालू की ऊंचाई दी है 8385 और मनसालू की जो ऊंचाई दी है वो 8163 है। बताइए इसमें से गलत कौन सा है? ऊंचाइयाँ दे रखी है और इसका जो करेक्ट आंसर है वो सी हो जाएगा। सी का मतलब ये हुआ कि इसमें जो मकालू की ऊंचाई दी है वही गलत है, ठीक है। मकालू की ऊंचाई चार हज़ार, माफ़ कीजिएगा, आठ हज़ार चार सौ पचासी मीटर है, आठ हज़ार चार सौ पचासी है और यहाँ पे तीन सौ पचासी दिया है, इसलिए गलत है। फीट में अगर आप देखें तो सत्ताईस हज़ार आठ सौ अड़तीस फीट का ये लगभग है और दुनिया का पांचवा सबसे ऊंचा पर्वत है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न संख्या इकसठ, यहाँ पर तीन, चार स्टेटमेंट दे रखे हैं और उन पर आपको विचार करके जो सही है उसका चुनाव करना है। ये सभी स्टेटमेंट प्रणब मुखर्जी जी के बारे में है। तो 2005, 2012 से लेकर 2017, यहाँ आप देख रहे हैं 2012 से लेकर 2017 ये भारत के तेरहवें राष्ट्रपति के रूप में काम किए थे। जून उन्नीस सौ इक्यानवे से लेकर मई उन्नीस सौ छियानवे तक ये योजना आयोग के उपाध्यक्ष थे। 2019 में इन्हें भारत के सर्वोच्च नागरिक सम्मान भारत रत्न से नवाजा गया और 31 अगस्त 2020 को इनका देहावसान हो गया। तो आप बताइए कि प्रणब मुखर्जी के बारे में इसमें से गलत क्या है? प्रश्न आपने देखा और यहाँ पर आपको गलत नहीं बल्कि सही की तलाश करनी है, तो जितने भी स्टेटमेंट है उन्हें अच्छे से देख लीजिए। इसका जो करेक्ट आंसर है वो डी हो जाएगा। ये सब कुछ यहाँ पर सही है, जितने स्टेटमेंट आप देख रहे हैं सब इनके बारे में सही है। आगे बढ़ते हैं, कोविड नाइन्टीन की जो जटिलता है वो भी इन्हें घेर लेती है और साथ में ब्रेन ट्यूमर रहता है, तो अंत में इनका देहांत, देहांत हो जाता है। 62 को देखिए, भारत सरकार अधिनियम 1919 जिसे कि माउंटेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार कहा जाता है, उसके बारे में यहाँ तीन स्टेटमेंट है, उसमें से जो इनकरेक्ट है वो आपको चूज करना है। तो इस अधिनियम ने पहली बार भारत में एक लोक सेवा आयोग की स्थापना का प्रावधान किया था। अधिनियम में यह भी प्रावधान था कि 10 वर्षों के बाद सरकार के कामकाज का अध्ययन करने के लिए एक वैधानिक आयोग का गठन किया जाएगा। और इसके नतीजे के तौर पे अगर देखा जाए तो 1927 का साइमन कमीशन बनता है। इसने लंदन में भारत के उच्चायुक्त का कार्यालय भी बनाया था। तो इसमें से गलत आपको खोजना है। यहाँ पर बात हो रही है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 की, और इसका जो करेक्ट आंसर है वो इसमें से हो जाएगा डी वाला। इसमें कुछ भी तो गलत नहीं है, सब सही है, जितने भी इसके बारे में कहे गए शब्द हैं वो सही है। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न को देखते हैं। ये अधिनियम जो है ये 1916 से 1921 के बीच में भारत के जो तत्कालीन वायसराय थे चेम्सफोर्ड और उस समय थे भारत सचिव मॉन्टेग्यू, जिनका नाम पूरा था एडविन मॉन्टेग्यू, उनके अधीन जारी होता है। इसका नॉन हो जाएगा, मतलब कुछ भी गलत नहीं है, सब सही। प्रश्न संख्या तिरसठ को देखिए, which, which of the following pair is incorrect with reference to constituent assembly of India. मतलब जो संविधान सभा है उसके बारे में इसमें से गलत कथन का आपको चुनाव करना है। तो इसमें कुछ दिया हुआ है, इसे देख लीजिए। संविधान सभा के लिए कार्य करने वाली समिति, ये इसके जो अध्यक्ष थे वो जीवी मावलंकर थे। हाउस समिति जो थी ये बी पट्टाभि सीतारमैया से कनेक्ट होती है। उसके बाद भाषा समिति जो है ये मोटूरू सत्यनारायण से, और आदेश व्यापार समिति यानी ऑर्डर ऑफ बिजनेस कमेटी ये राजेंद्र प्रसाद से जुड़ी हुई है। तो आप बताइए कि कौन सी समिति किस व्यक्ति से जुड़ी है, ये दिया है, इसमें से कोई एक जो है वो इनकरेक्ट है, जो एक पेयर है वो गलत है, वो कौन सा है।
और इसका जो करेक्ट आंसर है वो डी हो जाएगा। ऑर्डर ऑफ बिजनेस कमेटी, इसका संबंध डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद से है, ये वाला गलत है। इसका संबंध किससे है? के एम मुंशी से। आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न को देखते हैं। कुल 22 समितियों का को यहाँ पे अपॉइंट किया गया था और उसमें से 8 जो थी वो मेन थी और बाकी जो थी वो छोटी छोटी थी। इसका फिलहाल डी वाला होगा। प्रश्न संख्या चौंसठ को देखिए, संविधान का अनुच्छेद तिरानवे ये किससे जुड़ा जुड़ा हुआ है ये आपको देखना है। तो chairman and deputy chairman of council of state या speaker and deputy speaker of house of people, secretariat of parliament या फिर salaries and allowance of the chairman and speaker, इसमें से कौन सा होगा बताइए। आर्टिकल तिरानवे के बारे में बात हो रही है और इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो होगा बी वाला, speaker and deputy speaker of house of people. नवासी नंबर का जो अनुच्छेद है वो राज्यों की परिषद के सभापति और उपसभापति से जुड़ा है। तिरानवे नंबर का जो अनुच्छेद है वो लोकसभा के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष से संबंध रखता है और जो अंठानवे आप देख रहे हैं वो संसद के सचिवालय से जुड़ा है। सभापति और उपसभापति के जो वेतन भत्ते वगैरह हैं उनका प्रावधान सत्तानवे में है। फिलहाल इसका जो करेक्ट आंसर है वो बी हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या पैंसठ को देखिएगा। यहाँ पर कहा गया कि संविधान का कौन सा अनुच्छेद गांधीवादी सिद्धांतों पर आधारित नहीं है, मतलब गांधी जी के जो आइडियल्स थे उस पर बेस नहीं करता है। ये चालीसवां है, छियालीसवां है, तिरालीसवां मतलब तिरालीस क्लॉज बी है या उनतालीस ए है, इसमें से कौन सा होगा? और देखिए इसका जो करेक्ट आंसर है वो डी वाला हो जाएगा, मतलब डी के हिसाब से उनतालीस ए जो है ये गांधीवादी जो प्रिंसिपल है या गांधीयन प्रिंसिपल है उन पर बेस नहीं करता है। उनतालीस ए में कहा गया गया है तो गरीबों को समान न्याय और मुफ्त कानूनी सहायता को बढ़ावा देना ये समाजवादी सिद्धांतों की अवधारणा है। ये जो है ये सोशलिस्ट विचारधारा है, न कि गांधीवादी, ठीक है। 1976 में जो बयालीसवां संशोधन हुआ था उसके द्वारा इसको जोड़ा गया है। बाकी सब जो है वो गांधीयन प्रिंसिपल को फॉलो करते हैं। इसके बाद अगले प्रश्न को देखते हैं, छाछठवां, इसमें से कौन सा कथन आर्थिक सर्वेक्षण 2021 के बारे में गलत है? चार स्टेटमेंट है। पहले वाले में कहा गया कि 2019-20 में प्रमुख कृषि और संबद्ध निर्यात गंतव्य यूएसए, सऊदी अरब, ईरान, नेपाल और बांग्लादेश थे। भारत में निर्यात किए जाने वाले शीर्ष कृषि और संबंधित उत्पाद समुद्री उत्पाद, बासमती चावल, भैंस का मांस और मसाला थे। कुल कृषि और संबद्ध क्षेत्र जीवीए यानी जो स्थिर कीमतों पर होता है उसमें पशुधन का योगदान चौबीस दशमलव तीन दो था, मतलब दो हज़ार चौदह पंद्रह की बात हो रही है, और वो बढ़ गया दो हज़ार अठारह उन्नीस में कितना हो गया, अट्ठाईस दशमलव छः तीन हो गया। केंद्रीय सांख्यिकी संगठन के द्वारा मई 2020 में जारी जो आर्थिक आय के अनंतिम अनुमान थे उसके हिसाब से वर्तमान मूल्य पर देश का जो जीवीए है उसमें कृषि और संबद्ध क्षेत्रों की हिस्सेदारी 2019-20 के लिए कितनी है, बीस दशमलव आठ फीसदी है। इस प्रकार के कुछ इकोनॉमी के आंकड़े दिए हैं, तो आपको ये बताना है कि इसमें से गलत कौन सा है। पूरा प्रश्न आपने देखा, ये इकोनॉमिक सर्वे जो 2021 का है, मतलब पीछे का पूरा डाटा इसमें दिया जाता है, पीछे का ब्यौरा दिया जाता है, कौन सा है? तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो डी हो जाएगा, ये वाला, मतलब केंद्रीय सांख्यिकी संगठन के बारे में कहा जा रहा है। मई 2020 में जो राष्ट्रीय आय के लिए अनंतिम अनुमान जारी किया गया है उसमें 2019-20 वाला जो आंकड़ा है उसके लिए सत्रह दशमलव आठ फीसदी की हिस्सेदारी है, और यहाँ जो हिस्सेदारी दी है वो कितनी है, बीस दशमलव आठ है, जबकि असल में इसका आंकड़ा कितना है, सत्रह दशमलव आठ। इसीलिए डी वाला गलत है, बाकी सब सही। अगले प्रश्न को देखते हैं, सड़सठवें को देखिए, बीपीओ यानी बिजनेस प्रोसेस आउटसोर्सिंग, बिजनेस प्रोसेस आउटसोर्सिंग, ये इसका फुल फॉर्म है। ये क्या चीज़ है? ये outsourcing of business process, processes by companies and subsidiary companies, मतलब कहने का तात्पर्य ये है कि कंपनियों द्वारा सहायक कंपनियों को व्यावसायिक प्रक्रियाओं की आउटसोर्सिंग है, या फिर कंपनियों द्वारा सहायक कंपनियों को सेवाओं की प्रक्रिया की आउटसोर्सिंग है, या कंपनी द्वारा अन्य कंपनियों को व्यावसायिक प्रक्रियाओं की आउटसोर्सिंग है। इसमें से क्या चीज़ है? 67 को आपने देखा और इसका जो करेक्ट आंसर है वो सी हो जाएगा। ये असल में क्या चीज़ है, इसमें ध्यान से देखिएगा, outsourcing of business processes by company to other companies, ये इसका करेक्ट मतलब होगा। तो सी वाला ऑप्शन हो जाएगा। अगले प्रश्न को देखते हैं, 68, यहाँ पर तीन स्टेटमेंट है, सही कौन सा है वो आपको ढूंढना है। तो India has world fourth largest reserve of coal, मतलब भारत के पास दुनिया में चौथा सबसे बड़ा कोयले का भंडार है, और yet it is the world second largest importer, और दुनिया में अगर देखा जाए तो ये पूरे विश्व में दूसरा सबसे बड़ा इंपोर्टर है, यानी आयातक है, भंडार होने के बावजूद आयात करता है, ऐसे दिया है। उसके बाद भारतीय कोयले में कम कैलोरी और उच्च राख की सामग्री होती है। भारत में बिजली उत्पादन में कोयला आधारित जो संयंत्र है उनका भागीदारी या उनका जो योगदान है वो 72% है। तो आप बताइए सही क्या है? कोयले के संबंध में इतनी सारी बातें कही गई हैं और इसका जो करेक्ट आंसर है वो इसमें से हो जाएगा सी वाला, यानी दूसरा और तीसरा सही है, लेकिन पहले वाला गलत है। भारत में कोयले का विश्व में पांचवा सबसे बड़ा, यहाँ चौथा दिया है ना, इसी वजह से ये पहला वाला गलत हो जाता है। यहाँ पे क्या जो पोजीशन होगी वो पांचवी होगी, पांचवा सबसे बड़ा भंडार है और भारत जो है वो दुनिया में दूसरा सबसे बड़ा आयातक है, इसे आपने देखा। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न संख्या उनहत्तर, इसमें आप देख रहे हैं जीआई टैग के बारे में कहा जा रहा है। तो राजकोट पटोला ये गुजरात का है, सांगली हल्दी महाराष्ट्र की है, मतलब महाराष्ट्र राज्य को इस क्षेत्र में जीआई टैग दिया गया है। पेठापुर प्रिंटिंग ब्लॉक ये मध्य प्रदेश का है, सिरसी सुपारी ये कर्नाटक की है, चुनार का बलुआ पत्थर ये यूपी का है और जीरा फूल ये छत्तीसगढ़ का है। कौन सा अपने संबंधित राज्य के साथ सही मेल खाता है वो आपको चुनना है, नीचे विकल्प दिए। और इसका जो करेक्ट आंसर है वो डी हो जाएगा। इसमें सभी सत्य हैं, मतलब पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठवां सब सत्य हैं, ठीक है। यहाँ पेठापुर प्रिंट, प्रिंटिंग, जो प्रिंटिंग ब्लॉक है ये हस्तकला की श्रेणी में आता है और इसे जीआई टैग के लिए पंजीकृत किया गया है, इसे आप देख रहे हैं। तो इसका जो मध्य प्रदेश वाला है वो नहीं होगा, ठीक है। यहाँ पे एक चीज़ गलत है और बाकी सब सही है, तो इसका जो उत्तरमाला में आंसर दिया है वो गलत है। यहाँ ध्यान से देख लीजिएगा, बाकी सब तो सही होते हैं, इसमें राजकोट पटोला सही है, सांगली हल्दी भी सही है, ये सिरसी सुपारी, चुनार बलुआ पत्थर और जीरा फूल ठीक है, लेकिन जो पेठापुर प्रिंटिंग ब्लॉक मध्य प्रदेश दे दिया है, असल में इसका क्षेत्र कौन सा होगा, ये गुजरात का होगा। आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न को देखते हैं। तो अगले प्रश्न में यानी जो सत्तरवां है इसको देख लीजिए, विश्व एनजीओ दिवस ये एनुअली कब ऑब्जर्व किया जाता है? 25 फरवरी को, 1 मार्च को, 27 को या फिर 28 फरवरी को। इसका जो करेक्ट आंसर है वो इसमें से हो जाएगा, इसे ध्यान से देख लीजिए, सी वाला हो जाएगा, यानी 27 फरवरी। विश्व एनजीओ दिवस ये अंतर्राष्ट्रीय कैलेंडर दिवस है और बाल्टिक सागर के जो राज्य हैं उनकी परिषद यानी बाल्टिक सागर एनजीओ फोरम के 12 सदस्य देशों के द्वारा इसे आधिकारिक तौर पर मान्यता प्राप्त है। फिलहाल इसकी जो डेट है वो 27 फरवरी है। इसके बाद प्रश्न संख्या इकहत्तर को देखते हैं। सबरूपम ये कहाँ पे है? ये सबरूम कहा जाता है त्रिपुरा और रामगढ़ बांग्लादेश, इनके बीच में मैत्री सेतु पुल ये किस नदी पर बनाया गया है? नदी का नाम आपको बताना है। ये धलाई है, फेनी है, खोवाई है, लोंगाई है। तो इसमें से जो नदी है वो बी वाली होगी। मैत्री सेतु का निर्माण किस पर किया गया है? ये फेनी रिवर है।
ये त्रिपुरा और बांग्लादेश में जो बॉर्डर है वहाँ पर प्रवाहित होती है। इसके बाद आगे चलते हैं, इसका फेनी हो जाएगा। 72 को देखते हैं। 72 में कहा गया कि निम्नलिखित में से किसे उत्तराखंड की ग्रीष्मकालीन राजधानी बनाया गया है, समर कैपिटल। ये गैरसैंण है, नैनीताल है, पिथौरागढ़ है या अल्मोड़ा है, इसमें से कौन सा होगा? देखिए इसका जो करेक्ट आंसर है वो ए वाला हो जाएगा, ये गैरसैंण है, ये समर कैपिटल के तौर पे डिक्लेयर हुआ है। इसके बाद आगे चलते हैं, मौजूदा जो राजधानी है देहरादून, वहाँ से करीब ये 270 किलोमीटर की दूरी पर है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 73, आईपीएल 2020 में सर्वाधिक मूल्यवान यानी सबसे ज़्यादा जो वैल्यूएबल प्लेयर हैं उनके तौर पे पुरस्कार किस खिलाड़ी को दिया गया है? ये जोफ्रा आर्चर है, के एल राहुल है, कगिसो रबाडा है या ईशान किशन है, इसमें से कौन से होंगे? और 73 का जो करेक्ट आंसर है वो ए वाला हो जाएगा। ए का मतलब ये हुआ कि ये जोफ्रा आर्चर है, ठीक है, इन्हें यहाँ पे इस तरह का पुरस्कार दिया गया है। इसके बाद अगले प्रश्न को देखते हैं। 74 सुखना झील वेटलैंड जो है ये संरक्षण और प्रबंधन नियम 2017 के तहत एक वेटलैंड यानी आर्द्र क्षेत्र घोषित किया गया है। अब ये जो सुखना लेक है ये कहाँ पर स्थित है? उड़ीसा में है, चंडीगढ़ में है, कर्नाटका में है, महाराष्ट्र में है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो इसमें से हो जाएगा बी वाला। बी का मतलब ये है कि ये चंडीगढ़ में, ठीक है, सुखना लेक ये चंडीगढ़ में है और उन्नीस सौ अट्ठावन में चंडीगढ़ में एक मानव निर्मित झील के तौर पर इसे देखा जा रहा है। इसके बाद आगे चलते हैं, अगले प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न संख्या 75, पद्म पुरस्कार 2021 के संदर्भ में यहाँ पर आपको विचार करना है। तो पद्म विभूषण असाधारण और विशिष्ट सेवा के लिए दिया जाता है। 119 जो पद्म पुरस्कार है उनके सम्मान को राष्ट्रपति ने मंजूरी दी है। कपिल तिवारी जो है मध्य प्रदेश के, इन्हें साहित्य और शिक्षा के क्षेत्र में पद्मश्री दिया जाएगा, ऐसे किया गया है। तो बताइए इसमें से सही क्या है? और इसका जो करेक्ट आंसर है वो डी हो जाएगा। इसमें जितने हैं वो सभी सही है, पहला दूसरा तीसरा ये तीनों ही सही है, इसमें कुछ भी गलत नहीं। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 76 को देखिएगा। 76 में ये कहा गया है कि गणतंत्र दिवस परेड जो 2021 वाली थी उसके दौरान प्रदर्शित हुई उत्तर प्रदेश की झांकी को सभी झांकियों में प्रथम पुरस्कार मिला है। तो इसका विषय क्या था, यहाँ से आपको देखना है। ये मिशन शक्ति पर आधारित था, अयोध्या कल्चरल हेरिटेज को यानी राम मंदिर की झांकी थी, या डिफेंस एक्सपो था, या देवभूमि थी। तो आप जानते हैं कि ये राम मंदिर की झांकी थी, मतलब ये अयोध्या वाला था और इसे यहाँ पे सबसे प्रथम पुरस्कार के तौर पे चुना गया था। इसके बाद आगे चलते हैं, अगले प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न संख्या 77, यहाँ पर कहा गया है परसीवरेंस के बारे में। यह एक कार के आकार का रोवर है जिसे कि मंगल ग्रह पर खोज करने के लिए डिजाइन किया गया है। अब इसको लॉन्च करने वाली जो एजेंसी है वो कौन सी है? नासा है, जाक्सा है, रोमोस्कोव है, या इसमें से कोई नहीं है? तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा नासा। इसको लॉन्च करने वाली जो एजेंसी है वो नासा है और फरवरी 2021 में परसीवरेंस रोवर जो है ये मंगल पर उतरा था। मिशन को मंगल ग्रह का जो भूविज्ञान है उसको बेहतर ढंग से समझने के लिए लॉन्च किया गया था और लॉन्च की जो डेट है वो मतलब इसमें पूरा दे, अगर देखा जाए तो जो लैंडिंग है वो 18 फरवरी 2021 को होगी। ठीक है, इसका जो करेक्ट आंसर है वो नासा हो जाएगा, ए वाला सही है इसका। आगे चलते हैं, प्रश्न संख्या अठहत्तर को देखिए। स्टार लिंक के बारे में यहाँ आपको पूछा गया है कि ये है क्या चीज़। स्टार लिंक अभी न्यूज़ में देखा गया था। तो ये नेटवर्क ऑफ सैटेलाइट है, माइक्रो प्रोसेसर है, सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल है, या एक इंडेंजर्ड स्पीसीज है जो कि लद्दाख में रहती है।
और इसका जो करेक्ट आंसर है वो ए हो जाएगा। ए का मतलब ये है कि ये नेटवर्क ऑफ सैटेलाइट है, यानी उपग्रहों का एक नेटवर्क है। ठीक है, इसके बाद आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या उन्यासी को देखिएगा। Recently India successfully test fire land attack version of BrahMos supersonic cruise missile at which place. मतलब ब्रह्मोस की जो लॉन्चिंग है वो अभी लेटेस्ट वाली कहाँ से की गई है? अंडमान निकोबार, ओडिशा, विशाखापत्तनम, सुंदरवन। तो आप जानते हैं कि ये प्लेस कौन सा होगा? यहाँ पर ओडिशा मत समझ लीजिएगा, ये ए वाला होगा, मतलब अंडमान निकोबार वाला जो क्षेत्र है वहाँ से ब्रह्मोस की लॉन्चिंग की गई, तो ए वाला ऑप्शन इसका हो जाएगा। आगे चलते हैं, अगले प्रश्न को देखते हैं। अस्सी, एट्टी नंबर के क्वेश्चन में कहा गया कि a century is not enough, a century is not enough मतलब एक शताब्दी जो है वो पर्याप्त नहीं है। ये किताब है, अब ये किताब किसके द्वारा लिखी गई है? सचिन तेंदुलकर, युवराज सिंह, महेंद्र सिंह धोनी या सौरव गांगुली? कोई क्रिकेटर है, कौन से क्रिकेटर हैं बताइए। तो इसमें अगर देखा जाए तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो डी वाला हो जाएगा। डी का मतलब यह है कि ये सौरभ गांगुली के द्वारा लिखी गई है और पहली बार 24 जनवरी 2018 को जगन्नाथ प्रकाशन के द्वारा इसको प्रकाशित किया गया। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, डी वाला इसका सही था। प्रश्न संख्या इक्यासी को देखिए, नैरो बैंड आईओटी जो है ये क्या चीज़ है? तो ये वायरलेस कम्युनिकेशन स्टैंडर्ड है, या ड्रोन है जो कि डीआरडीओ ने बनाया है, या एक एंटीवायरस है, या फिर एक आभासी मुद्रा है। ये है क्या? ऐसे शब्द भी पूछे जाते हैं। तो इसका जो ए वाला है वही सही है। ये असल में क्या है, एक वायरलेस कम्युनिकेशन का पूरा स्टैंडर्ड है, इसे आपने देखा, मतलब ये मानक है। इसके बाद आगे चलते हैं, अगले प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न संख्या बयासी, अक्टूबर 2020 में RISE 2020 responsible AI for social empowerment 2020 artificial intelligence AI पर आधारित एक मेगा वर्चुअल समिट है और इसको किसके द्वारा आयोजित किया गया था? ये जो पूरी इन्फॉर्मेशन है इसको भी बहुत ध्यान से देख लीजिएगा, ठीक है। तो इसको आयोजित करने वाली मिनिस्ट्री कौन सी थी या कौन सा संस्था थी? ये इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय और नीति आयोग, इसमें से कौन सा होगा? देखिए इसका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा बोथ, दोनों थे, मतलब ministry of electronics and information technology और नीति आयोग, दोनों मिलकर इसको लॉन्च करते हैं। इसके बाद प्रश्न संख्या तिरासी को देखिएगा, यहाँ पे पीएनजी का जो फुल फॉर्म है वो पूछा जा रहा है, क्या नाम होगा इसका पूरा? तो पीएनजी का मतलब होता है पोर्टेबल ग्राफिक्स फॉर्मेट और यह इंटरनेट का सबसे अधिक बार इस्तेमाल किया जाने वाला असंपीड़ित जो रेखापुंज छवि प्रारूप है उसके तौर पे देखा जाता है। कहने का मतलब क्या, अनकम्प्रेस्ड जो रेस्टर इमेज फॉर्मेट है उसके तौर पे ये इंटरनेट पे देखा जाता है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो इसमें से कौन सा होगा? ए वाला हो जाएगा, पोर्टेबल नेटवर्क ग्राफिक्स, ग्राफिक्स, इसे आपने देखा। इसके बाद 84 को देखिएगा, ई कॉमर्स कंपनी फ्लिपकार्ट की स्थापना इसमें से किस वर्ष में की गई है? 2006, 2008, 2007, 2010। तो फ्लिपकार्ट की स्टैब्लिशमेंट की जो डेट है वो 2007 है, बहुत ज़्यादा पुरानी नहीं है लेकिन खूब चल रही है, ठीक है, इसे आपने देखा। और इसका जो ऑपरेशनल हेडक्वार्टर है वो बेंगलोर कर्नाटक में है और इसका जो पूरा कानूनी डोमिसाइल है वो सिंगापुर है, इसे आपने देखा। इसके बाद नेक्स्ट अगले प्रश्न को देखते हैं, 85, एक मोबाइल एप्लीकेशन है जिसका नाम है एम हरियाली और ये किसके द्वारा शुरू किया गया है, मतलब मिनिस्ट्री कौन सी है? तो इसे आप जानते हैं कि ए वाला सही होगा इसका, ministry of housing and urban affair, इसके द्वारा इसे लॉन्च किया गया है और इसका नाम है एम हरियाली, एक मोबाइल एप्लीकेशन है। पर्यावरण संरक्षण, जो सरकारी कॉलोनियाँ होती हैं वहाँ पे पर्यावरण संरक्षण करना, ये इसका उद्देश्य है। सरकारी कॉलोनी ही क्यों? क्योंकि वहाँ पे ज़मीन ज़्यादा होती है। आप देखते हैं कि जो बंगलो होते हैं काफ़ी बड़े बड़े होते हैं, तो उसमें पेड़ों के संरक्षण के लिए पर्याप्त संभावनाएँ होती हैं। इसके बाद आगे चलते हैं, प्रश्न संख्या छियासी को देखिएगा।
केंद्रीय जल आयोग के संदर्भ में यहाँ पे तीन स्टेटमेंट है, उस पर आपको विचार करके जो गलत है वो चुनना है। तो it was establish in 1951 by government of India, government on advice of doctor B R Ambedkar, मतलब उनकी सलाह पे से एस्टेब्लिश किया गया था। The organisation currently function as an office attach to the ministry of Jal Shakti, मतलब अभी वर्तमान में कार्यालय के तौर पे काम कर रहा है जो कि जल शक्ति के साथ अटैच है, under the department of water resources, river development and Ganga reservation. और उसके बाद ये कहा गया कि the central water commission of India has the responsibility of initiation and coordination of scheme introduce by ministry of Jal Shakti. तो आप बताइए कि इसमें से गलत क्या है। केंद्रीय जल आयोग के बारे में कहा जा रहा है और इसका ए वाला ही गलत है। इसमें अगर आप देखें तो इट वाज एस्टेब्लिश, यहाँ पे जो पहला वाला है ए को हम चुनते हैं तो ए का मतलब क्या है कि पहला स्टेटमेंट गलत है। इसकी स्थापना 1945 में की गई थी। यहाँ जो डेट है वो कौन सी होगी, 1945 होगी। डॉक्टर बी आर अंबेडकर की सलाह पर हुई थी और वो वायसराय की कार्यकारी परिषद में एक श्रम सदस्य के तौर पर काम कर रहे थे। इसे आपने देखा। इसके बाद आगे चलते हैं, प्रश्न संख्या सतासी को देखिएगा। और सतासी में कहा गया कि कौन सा एक संवैधानिक निकाय नहीं है, मतलब कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज में से कौन सी नहीं है। Attorney general, comptroller and auditor general of India, national commission for scheduled caste या नेशनल कमीशन फॉर वुमेन, इसमें से कौन सा होगा? तो इसका सी हो जाएगा। यहाँ पर आप देख रहे हैं सी वाला मतलब चौथा वाला, नेशनल कमीशन फॉर वुमेन यानी राष्ट्रीय महिला आयोग, ये कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी नहीं है। संवैधानिक निकायों में अगर आप देखें तो राज्य लोक सेवा आयोग, संघ लोक सेवा आयोग, भाषाई जो अल्पसंख्यकों के विशेष अधिकारी हैं वो आते हैं, महान्यायवादी आता है, वित्त आयोग है, चुनाव आयोग है, ये एस सी एस टी का जो आयोग है वो भी आता है, पिछड़ा वर्ग का ओबीसी वाला आता है, ये सब इसमें आते हैं। लेकिन जो महिला आयोग है वो इससे बाहर है। ये वैधानिक निकाय है, 1990 में इसको स्टैब्लिश किया गया था। इसके बाद अगले प्रश्न को देखते हैं, 88 को देख लीजिएगा। यहाँ पर कहा गया कि competition commission for India was establish through which act, मतलब भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग जो है इसकी स्थापना कौन से एक्ट के थ्रू की गई थी। नीचे दिया है प्रतियोगिता अधिनियम 2002, प्रतियोगिता अधिनियम 2007, एकाधिकार और प्रतिबंधात्मक व्यापार व्यवहार अधिनियम 2000, माफ कीजिएगा उन्नीस सौ उनहत्तर, ऐसे दिया है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो इसमें से हो जाएगा, इसे ध्यान से देख लीजिए, ए वाला सही होगा। द कंपटीशन एक्ट 2002, इसके तहत इसको स्थापित किया गया था। 14 अक्टूबर 2003 में इसकी स्थापना होती है और 2009 में धनेंद्र कुमार जो है इसके पहले अध्यक्ष के रूप में पूरी तरह से कार्य, कार्य करना शुरू करते हैं। ये इसकी स्टैब्लिशमेंट की प्रोसेस है। इसके बाद 89 को देखते हैं। 89 में कहा गया कि संविधान का जो अनुच्छेद 350 बी है उसका संबंध किस चीज़ से है। ये भाषाई अल्पसंख्यकों के लिए विशेष अधिकारी है या फिर पिछड़ा वर्ग के लिए राष्ट्रीय आयोग का प्रावधान करता है, राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग का का प्रावधान करता है या उसके बारे में बताता है, या राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग के बारे में बताता है। ध्यान से देखिएगा। तो यहाँ अगर देखा जाए तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो इसमें से कौन सा हो जाएगा, ए वाला हो जाएगा। ए का मतलब है special offer for linguistic minorities, मतलब जो भाषाई अल्पसंख्यक है उनके लिए विशेष प्रावधान करता है और वो प्रावधान हमें कहाँ दिखाई देता है, जो 350 बी आर्टिकल है उसमें दिखाई देता है। इसके बाद 90 नंबर के प्रश्न को देखिएगा, which of the following chairman of union public service commission UPSC was chairman of Madhya Pradesh public service commission before appointment of union public service commission. कहने का मतलब यह है कि यूपीएससी में चेयरमैन के पद पर आसीन होने से पहले वो मध्य प्रदेश राज्य जो लोक सेवा आयोग है उसके अध्यक्ष के पद पर विराजमान थे। ऐसे व्यक्ति हैं कौन? ये अरविंद सक्सेना है या विनय मित्तल है, अलका सिरोही है या प्रदीप कुमार जोशी है।
तो इसमें प्रदीप कुमार जोशी जी का नाम आता है, अर्थात जो डी वाला ऑप्शन है वो सही है। मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग के पहले अध्यक्ष रह चुके हैं और उसके बाद 12 मई 2015 को ये यूपीएससी के सदस्य के रूप में शामिल होते हैं और उसके बाद 2020 में ये यूपीएससी का पदभार ग्रहण करते हैं। ये आपने देखा। उसके बाद आगे चलते हैं, इक्यानवे को देखते हैं। दिल का दौरा ये किसकी रुकावट से होता है? तो आप जानते ही हैं कि किसकी रुकावट से होता है। यहाँ पे कोरोनरी जो आर्टरी है उसके बारे में कहा जा रहा है, जो यहाँ नीचे द्विकपर्दी वाल्व है उसके विषय में कहा जा रहा है, महाधमनी है और फुफ्फुसीय धमनी है। इसमें से कौन सा होगा? ए वाला ही सही होगा, जो कोरोनरी आर्टरी है उसी में रुकावट आ जाती है और उसकी दीवारें वगैरह सक्रिय हो जाती हैं, कोलेस्ट्रॉल के बढ़ने से भी ऐसा हो सकता है, तो उसकी वजह से दिल का दौरा पड़ता है। ए वाला सही है। प्रश्न संख्या बानवे को देखिए, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो National Institute of Virology is situated in Pune Maharashtra. National Institute of Virology is one of the institute of Indian Council of Medical Research यानी आईसीएमआर के अधीन ये काम करता है। It was establish in 1952 as Virus Research Centre VRC. तो आप बताइए कि ये जो वायरोलॉजी इंस्टीट्यूट है जो कि अभी कोविड काल में काफ़ी चर्चित है, इसके बारे में इसमें से करेक्ट स्टेटमेंट कौन सा है? प्रश्न आपने देखा, देखिए इसका जो करेक्ट आंसर है वो डी हो जाएगा। इसमें सब सही है, कुछ भी गलत नहीं है। जो वायरोलॉजी इंस्टीट्यूट के बारे में कहा जा रहा है सब कुछ सही है, तो डी वाले ऑप्शन को हम चूज करते हैं और तुरंत आगे चलते हैं। देखिए तिरानवे नंबर का जो प्रश्न है उसे देख लीजिएगा। वर्ष 2020 में इसमें से कौन सी साइट जो है उनको वेटलैंड घोषित किया गया है, मतलब वेटलैंड साइट के अंडर में लाया गया है। तो आसन कंजर्वेशन रिजर्व है, काबरताल है, लोनार है, सूर सरोवर है और नागर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है। इसमें से कौन कौन सा होगा 2020 में डिक्लेयर होने वाली? तो सी वाला होगा। इसमें आप देख रहे हैं सी वाले का मतलब है कि तीसरा चौथा पांचवा, मतलब तीसरा चौथा पांचवें का मतलब ये हुआ कि इसमें जो लोनार लेक है, सूर सरोवर है और नांगल वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है वो इसमें आते हैं। ठीक है, इसमें माफ़ कीजिएगा जो जितने भी हैं वो सभी आते हैं। इसका जो करेक्ट आंसर है वो डी हो जाएगा। इसमें जो उत्तर दिया है वो सी दिया है, वो गलत है। ये जितने हैं सब तो 2020 में ही अटैच किए गए थे, इसमें डाउट कहाँ है। आसन कंजर्वेशन रिजर्व ये भी, और उसी प्रकार से बाकी जैसे आसन कंजर्वेशन रिजर्व को आप देखें तो ये उत्तराखंड में है, इसकी लोकेशन आप जानते हैं। इसको जुलाई में शामिल किया गया। काबरताल को भी जुलाई में शामिल किया गया, बिहार में है। लोनार महाराष्ट्र में है। सुर सरोवर ये उत्तर प्रदेश का हो गया। और श्योकर जो वेटलैंड कॉम्प्लेक्स है ये लद्दाख का है। नांगल को आप देख रहे हैं तो ये दो हज़ार उन्नीस का है। ठीक है, इसमें अगर देखा जाए तो 2019 का जो नांगल है वो है तो पांचवा नहीं होगा, पांचवा इससे बाहर है। और नांगल की लोकेशन कहाँ पे है? पंजाब में। इसको वेटलैंड के तौर पे घोषित किए जाने की जो डेट है वो 26 सितंबर 2019 है। तो इस हिसाब से अगर हम चुने तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो इसमें से कौन सा होगा? इसका डी वाला हो जाएगा, यानी पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, लेकिन पांचवा नहीं, ये 2019 का है। अगले प्रश्न को देखिए चौरानवे, यहाँ कहा जा रहा है कि खाद्य श्रृंखला में जो ट्रॉपिक स्तर है उनके संदर्भ में कुछ कथन दिए हैं, उस पर विचार कीजिए। तो ट्रॉपिक लेवल थ्री जो है ये कार्निवोरस के बारे में कहा गया है, दैट ईट हर्बीवोरस, यानी जो मांसाहारी हैं वो शाकाहारियों का भोजन करते हैं, और इसको कहा जाता है टर्शियरी कंज्यूमर, मतलब इस प्रकार के जो यहाँ उपभोक्ता होते हैं उनको टर्शियरी कंज्यूमर के तौर पर देखा जाता है। और ट्रॉपिक फोर जो होता है उसमें कार्निवोरस जो होते हैं वो मांसाहारी को खाते हैं, मतलब खुद मांसाहारी होते हैं लेकिन अपने जैसे जो कम सक्षम मांसाहारी होते हैं उनको खा लेते हैं, और इन्हें क्वाड्रेंट उपभोक्ता कहा जाता है, मतलब चतुर्थ उपभोक्ता कहा जाता है। तो आप बताइए कि इसमें से गलत क्या है। यहाँ पर मांसाहारियों के उपभोक्ताओं के बारे में बात चल रही, तो इसमें अगर देखा जाए तो सी वाला हो जाएगा। सी का मतलब ये हुआ कि इसमें दोनों ही जो है वो इनकरेक्ट है, सही कुछ भी नहीं।
ट्रॉपिक थ्री जो होता है उसमें मांसाहारी को खाने खाने वाले जो कार्निवोर्स होते हैं उन्हें द्वितीयक उपभोक्ता कहा जाता है। ये कैसे होते हैं? सेकेंडरी होते हैं। और जो फोर वाला होता है वो टर्शियरी होता है। टर्शियरी से ऊपर कोई इसमें नंबर नहीं है, तो इसलिए तीसरा इसमें अंतिम होगा, इसमें दे दिया है चौथा, तो दोनों गलत हो जाते हैं। ठीक है, आगे चलते हैं, अगले प्रश्न को देखते हैं, इसका सी हो जाएगा। प्रश्न संख्या पंचानवे, विटामिन बी ट्वेल्व के बारे में इसमें कुछ स्टेटमेंट दिए हैं, कौन सा गलत है वो आपको ढूंढना है। देख लीजिए, विटामिन बी ट्वेल्व के बारे में कहा गया कि ये नए सेल के संश्लेषण के लिए आवश्यक होता है। ये अमीनो एसिड और जो फैटी एसिड होता है उसके मेटाबॉलिज्म में एंजाइमों के लिए एक कोफैक्टर के रूप में काम करता है। रक्त गठन और तंत्रिका संबंधी कार्य के लिए आवश्यक है, या फिर अधिकता से घातक अमीनिया, यहाँ आप देख लीजिए इसकी अधिकता से बी ट्वेल्व की अधिकता से घातक एनीमिया और तंत्रिका संबंधी जो लक्षण है या बीमारियां हैं वो पैदा होती हैं। तो आप बताइए, देखिए इसका गलत कौन सा है? आप जानते हैं कि इसकी अधिकता से एनीमिया नहीं होता है, बल्कि इसकी कमी से हो जाता है, बहुत ही गंभीर स्तर का एनीमिया हो जाता है, यानी रक्त का स्तर, मतलब रक्त में हीमोग्लोबिन का स्तर काफ़ी कम हो जाता है। ठीक है, मांस, मछली, दूध, पनीर, अंडे और कुछ जो अन्य अनाज हैं ये सब इसके अच्छे स्रोत माने जाते हैं। इसके बाद आगे चलते हैं, अगले प्रश्न को देखिए, प्रश्न संख्या छियानवे, अगर अगर नाम का जो एल्गी है, ये अच्छा नाम है, अगर अगर एल्गी, ये किस लिए यूज होता है? कोल्ड क्रीम बनाने के लिए यूज होता है, फर्टिलाइजर में इस्तेमाल होता है, प्लास्टिक में इस्तेमाल होता है, या कस्टर्ड मेकिंग में यूज होता है? बताइए। तो इसका डी हो जाएगा, ये कस्टर्ड बनाने के लिए यूज होता है। ठीक है, कस्टर्ड वाला ऑप्शन इसका सही होगा। अगर अगर एक जेली जैसा पदार्थ होता है जो कि लाल शैवाल जो जेलिडियम एल्गी होता है उससे प्राप्त होता है, और पूरे एशिया में डेजर्ट खाने के बाद एक मिठाई के घटक के रूप में जो कस्टर्ड होता है उसका यूज़ किया जाता है, मतलब ये दही को फेंट कर बनाया जाता है। ठीक है, उसके बाद आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न को देखते हैं। यहाँ संतानवे है, तो इसमें कहा गया कि मलबरी, ओक, टसर, ट्रॉपिकल टसर, मूंगा, इरी, ये सब क्या चीज़ है, मतलब ये किसके नाम है पूछा जा रहा है। तो बहुत सरल है, इसमें आराम से आप चुन सकते हैं। ये सब सिल्क के बारे में कहा जा रहा है, मतलब अलग अलग क्षेत्रों से या अलग अलग जंतुओं से प्राप्त होता है सिल्क, तो रेशम के धागे के विषय में कहा जा रहा है। इसके बाद अगले प्रश्न को देखिए 98, पृष्ठ तनाव की जो इकाई है वो क्या चीज़ है? न्यूटन मीटर है, न्यूटन पर मीटर है, डाइन है या फिर न्यूटन पर सेकंड है। तो पृष्ठ तनाव ये जो जल की सतह होती है उस पर उत्पन्न होने वाला एक संपीड़न बल होता है, माफ कीजिएगा टेंशन फोर्स होता है, यानी तनाव बल होता है। तो इसमें से कौन सा होगा? इसका बी वाला हो जाएगा। बी का मतलब यह है कि ये न्यूटन पर मीटर है, ठीक है, इसकी जो इकाई है वो न्यूटन पर मीटर है, ये वाला सही है। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न को देखते हैं 99। यहाँ पर कहा गया एमिनियोसेंटेसिस, ये एक परीक्षण है, एक टेस्ट है। अब इसका संबंध किस चीज़ से है इसे आप देख लीजिए। जो जीन और डीएनए की तकनीक होती है उसमें इस्तेमाल किया जाता है, आनुवांशिक विकार की उपस्थिति का पता लगाने के लिए किया जाता है, हार्ट की जो बीमारी होती है उनको खोजने के लिए किया जाता है, या इसमें से कोई नहीं। तो देखिए इसका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा बी वाला। बी का मतलब ये है कि ये एक प्रसव पूर्व परीक्षण है, मतलब इसमें एक मॉनिटर होता है जिसमें कि गर्भाशय में जो बच्चा होता है उसकी स्थिति दिखाने के लिए एक अल्ट्रासाउंड अल्ट्रासाउंड किया जाता है और द्रव का एक नमूना लिया जाता है जो कि भ्रूण की कोशिकाएं और बच्चे द्वारा निर्मित रसायन से जुड़ा हुआ होता है। तो इससे ये होता है कि जो आनुवांशिक विकार हैं, मतलब भ्रूण के अंदर आनुवांशिक विकार जो हैं उनका पता लग जाता है वो है या नहीं है। ठीक है, तो इसका जो जेनेटिक तकनीक है उससे जुड़ा हुआ है, लेकिन उसका जो सीधा सीधा उत्तर है वो आनुवांशिक विकार से जुड़ा है। मतलब जीन का संबंध भी आनुवांशिक विकारों से हो सकता है, लेकिन जो एग्जैक्ट इसका आंसर होगा वो बी वाला होगा।
अगले प्रश्न को देखते हैं 100। यहाँ पर पहले ही एक खाली स्थान है, उसमें आपको रोग का नाम भरना है कि यह एक ऐसी परिस्थिति होती है या ऐसा रोग होता है जिसमें कि शारीरिक ज़रूरतों को पूरा करने के लिए जो लाल रक्त कोशिकाएं होती हैं उनकी संख्या में या उनकी ऑक्सीजन वहन क्षमता में जो कमी है वो देखी जाती है, मतलब ये अपर्याप्त होती है। तो ये क्या चीज़ है? एनीमिया है, मिचली है, या फिर आप देख रहे हैं इसमें क्षय रोग यानी ट्यूबरकुलोसिस का नाम दिया है, डायरिया है, इसमें से क्या होगा? तो बहुत ही सरल है, इसमें आप आराम से चुन सकते हैं, ये एनीमिया होगा। मतलब ऑक्सीजन के वहन का काम कौन करता है? हीमोग्लोबिन करता है, और जो हीमोग्लोबिन की मात्रा है वो घटने लगती है और इस रोग को एनीमिया यानी रक्त अल्पता कहा जाता है, और इससे मनुष्य की कार्य क्षमता और जो बौद्धिक क्षमता है वो प्रभावित होती है। तो यहाँ तक हमने इस टेस्ट को कंप्लीट किया है और तब तक के लिए नमस्कार।